Hello and welcome back, welcome to Tailwind CSS course. इस कोर्स में हम Tailwind CSS को बिल्कुल ही बेसिक से लेकर के प्रोजेक्ट को क्रिएट करने तक सीखेंगे। एक्चुअली सबसे पहले ये जानेंगे कि Tailwind CSS क्या होता है, ये काम कैसे करता है, इन सब टॉपिक के बारे में सबसे पहले जानेंगे। और मैं काफ़ी टाइम से Tailwind CSS को यूज़ कर रहा हूँ, तो ये भी आपको बताऊंगा कि Tailwind CSS काम कैसे करता है। और एक्चुअली मैं अपने प्रोजेक्ट में Tailwind CSS को इंटीग्रेट करता हूँ तो मेरा काफ़ी सारा टाइम बच जाता है। तो मैं ऐसे आपको टिप्स के बारे में बताऊंगा जो कि आप बहुत आसानी से उसे यूज़ करके अपना काफ़ी सारा टाइम फ्रंट एंड को क्रिएट करने में बचा सकते हैं। तो बिल्कुल ही अगर आपको नॉर्मल HTML और CSS, basic HTML और CSS आता है तो आप इस कोर्स के अंदर में इनरोल कर सकते हैं। ये बिल्कुल ही लगभग आधा से एक घंटे के आसपास का ये वीडियो होगा। बहुत आसानी से इसके अंदर में आप Tailwind CSS को बिल्कुल ही नॉर्मल से लेकर के आपको केवल HTML और CSS का इन्फॉर्मेशन, थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन है तो आप बहुत आसानी से इस वीडियो को देख सकते हैं। और मैं आपको बिल्कुल बेसिक से लेकर के गाइड करूंगा कैसे इसे इंस्टॉल कर सकते हैं, कैसे यूज़ कर सकते हैं। और मैं डॉक्यूमेंटेशन आपको दिखाऊंगा कि कैसे Tailwind CSS को इंस्टॉल करना है, कैसे आपको यूज करना है। सारी चीज़ों को आप अपने हिसाब से कस्टम कलर कैसे डिजाइन कर सकते हैं, कस्टम फॉन्ट कैसे ऐड कर सकते हैं, ये सब चीज़ें कैसे ऐड करना है Tailwind CSS के अंदर में। उसके बाद Tailwind CSS जो कॉन्फिग फाइल होता है उसे आप कैसे एडिट कर सकते हैं, आप अपने प्रोजेक्ट के अकॉर्डिंग कैसे Tailwind CSS के CSS को जनरेट कर सकते हैं, सब चीज़ मैं बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप आपको बताने वाला हूँ, जिससे कि आपको बहुत टाइम बच जाएगा। Tailwind CSS आप अगर किसी भी प्रोजेक्ट के अंदर में यूज़ करते हो तो आपका काफ़ी सारा टाइम बच जाता है। अगर बहुत सारे लोग बूटस्ट्रैप से फैमिलियर होंगे, बहुत सारे लोग मटेरियल UI इस टाइप के फ्रेमवर्क से फैमिलियर होंगे। अगर आप नॉर्मल CSS भी यूज़ करते हो तो उसमें क्या होता है, सबसे पहले हम क्या करते हैं, नॉर्मल एक HTML page create करते हैं, फिर हम एक CSS page create करते हैं, फिर हम दोनों को मैप करते हैं। उसको वहाँ पे जाकर के हम HTML के पेज में जो भी हम टैग या फिर ID लिखते हैं उसे हम जाकर के मैप करते हैं अपने CSS वाले पेज के अंदर में। तो इसमें तो बहुत ज़्यादा टाइम हमारा कंज्यूम होता है। लेकिन जब हम Tailwind CSS को यूज़ करेंगे तो केवल हम HTML page के अंदर में रह के ही अपने पेज को हम स्टाइल कर सकते हैं। ये सब चीज़ें कैसे काम करेगा, इन सब चीज़ों के बारे में आपको प्रैक्टिकल डेमोन्स्ट्रेशन अभी आपको दिखाता हूँ। ओके, मैं काफ़ी टाइम से पर्सनली Tailwind CSS को यूज़ कर रहा हूँ और Tailwind CSS से मेरा काफ़ी सारा टाइम रिड्यूस हो जाता है किसी भी फ्रंट एंड पेज को डिजाइन करने में। ओके, तो अब हम जानते हैं कि Tailwind CSS क्या होता है और ये कैसे काम करता है। नॉर्मली आप गूगल के ऊपर लिखो सबसे पहले Tailwind CSS, तो सबसे पहला जो वेबसाइट मिलेगा tailwindcss.com, इसे आप ओपन कर लेना है। इसे ओपन करते ही सबसे पहले आपको देखेगा rapidly build modern website without ever leaving your HTML। आप बिना HTML page को लीव किए आप अपने वेब पेज को स्टाइल कर सकते हैं। ये सुनने में थोड़ा सा ही ऑकवर्ड लगेगा, लेकिन हाँ, इसका Tailwind CSS यही प्रॉपर्टी पे काम करता है, बिना HTML page को लीव किए। मैं आपको इसका डेमोन्स्ट्रेशन भी दिखाने वाला हूँ किस तरीके से ये स्टाइल काम करेगा। और यहाँ पे एक थोड़ा सा एक एनिमेशन अगर आप इसे देखो तो यहाँ देखो राउंडेड डालूंगा तो ऑटोमेटिकली यहाँ पे राउंडेड आ जाएगा। ये एनिमेशन और Tailwind CSS के ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर में, तो ये आप जब ओपन करोगे ना तो ऑटोमेटिकली आपको यहाँ पे दिख जाएगा फॉन्ट मीडियम स्मॉल जो भी चीज़ यहाँ पे ऐड करेगा वो ऑटोमेटिकली केवल आपको HTML page के अंदर में रह के ही और Tailwind CSS के अंदर में आप अपने वेब पेज को डिजाइन कर सकते हैं। जनरली हम अगर आप बूटस्ट्रैप से फैमिलियर हो गए या फिर नॉर्मल सी एस एस अगर फैमिलियर हो तो वहाँ पर क्या करना पड़ता है, पहले हम एक H T M L page create करते हैं, फिर एक C S S page create करते हैं, फिर हम दोनों को मैप करते हैं, फिर जो भी हमें क्लासेस और I D हम H T M L page के अंदर में डालते हैं वो जाकर उससे हम अपने सी एस एस में जाकर के उसे स्टाइल करते हैं, उसमें स्टाइल डालते हैं, फिर जाके हमारा बार बार हमें पेज चेंज करना पड़ता है। लेकिन जब हम Tailwind CSS को यूज़ करेंगे केवल हमें H T M L page के अंदर में रहना है, जितना भी आप सी एस एस का प्रॉपर्टी लिखो सारा का सारा आप Tailwind CSS के अंदर में लिख सकते हो। उसके बाद ऑटोमेटिकली आपके लिए लास्ट में जब आप प्रोजेक्ट को डिप्लॉय करने जाओगे तो ऑटोमेटिकली आपके एक सेकेंड के अंदर में सारा का सारा जितना भी सी एस एस प्रॉपर्टी होगा वो क्रिएट हो जाएगा। आपको कुछ नहीं, ऑटोमेटिकली सारा चीज़ क्रिएट हो जाएगा। सारा चीज़ हम इस लेक्चर के अंदर में देखने वाले हैं, ओके। तो सबसे पहले ये देख लेते हैं कि इसमें कुछ और टर्म यहाँ पे लिखा हुआ है, utility first C S S framework क्या होता है। अगर आप बूटस्ट्रैप से फैमिलियर हो गए तो बूटस्ट्रैप एक कंपोनेंट बेस्ड सी एस एस का फ्रेमवर्क, वहाँ पे क्या होता है जैसे बी टी एन बनाना है तो आप उसमें कस्टमाइज में ज़्यादा चेंज नहीं कर सकते। जैसे सपोज कीजिए मैं आपको बूटस्ट्रैप की साइट पे ले जाकर दिखाता हूँ, ओके। अगर आप बूटस्ट्रैप पे जाओ और यहाँ पे डॉक्यूमेंटेशन पे जाओ और इसके जस्ट नीचे थोड़ा सा स्क्रॉल करोगे तो यहाँ आपको बटन का सेक्शन मिलेगा, ओके। कंपोनेंट में यहाँ पे आपको बटन वगैरह का सेक्शन मिलेगा, ठीक है। अब इस बटन में बहुत ज़्यादा कस्टमाइजेशन का आपके सामने ऑप्शन नहीं रहता। एक यहाँ पे बी टी एन क्लास है, उसको यहाँ पे बी टी एन प्राइमरी जो कि इसका कलर को डिफाइन करता है। इस तरीके से बहुत ज़्यादा यहाँ पे आप कलर को चेंज नहीं कर सकते। लेकिन Tailwind CSS के अंदर आप सपोज कि इस बटन के साइज को चेंज करना है, आपके पास हंड्रेड परसेंट कस्टमाइजेशन का ऑप्शन आता है Tailwind CSS के अंदर, ओके। और यूटिलिटीज क्लासेस का मतलब होता है एक एक प्रॉपर्टी के लिए आप एक एक क्लासेस आईडी को लिख सकते हैं। सुनने में थोड़ा ऑकवर्ड लगेगा, जब मैं प्रैक्टिकल यूज़ करके आपको दिखाऊंगा तो बहुत आसानी से आप इसे इंप्लीमेंट कर सकते हैं, ओके। कुछ चीज़ें यहाँ दिया गया है और आप कुछ चीज़ें यहाँ पे आपको देख सकते हो, ओके। तो सबसे पहले क्या करते हैं, नॉर्मली मैं यहाँ पे गेट स्टार्टर पे क्लिक करता हूँ, ओके। यहाँ पे आपको ऑफिशियल साइट पे आकर यहाँ पे गेट स्टार्टर पे क्लिक करना है, ओके। यहाँ पे तीन चीज़ दिखेगा इंस्टॉलेशन का। सबसे पहले Tailwind CLI का ऑप्शन दिखेगा, उसके जस्ट बाद यहाँ पे यूजिंग पोस्ट CSS, इन सब के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले मैं यहाँ पे प्ले CDN का यूज करने वाला हूँ, जो कि यहाँ पे डेवलपमेंट पर्पस के लिए दिया जाता है, ओके। तो क्या करना है आपको, एक और चीज़ आपके सिस्टम में इंस्टॉल होना चाहिए, ये जरूर कंपलसरी है, आप इसे जरूर इंस्टॉल करें ना, Node J S, okay. Node J S देख के आप घबरा मत जाना, नॉर्मली आप इसे इंस्टॉल करके छोड़ देना आप अपने कंप्यूटर के अंदर में, कोई दिक्कत नहीं है। बस इसे यहाँ से डाउनलोड करो, जो भी आपको ऑपरेटिंग सिस्टम है यहाँ से ऑटोमेटिकली डिटेक्ट कर ले कि मेरा विंडो है, तो यहाँ से आप डाउनलोड कर लेना। यहाँ से आप L T S version download कर लेना, जो कि लॉन्ग टर्म सपोर्ट है। करंट मत करना, इसके अंदर बहुत सारे बग भी होते हैं, लेकिन मे बी अगर आपको पसंद आए तो दोनों यूज़ कर सकते हो, ओके। अपने सिस्टम में कोई एक इंस्टॉल कर लेना, एल टी एस इंस्टॉल कर लेना, जिससे कि आप बहुत आसानी से यूज़ कर सकते हो, ओके। अगर आपके पास दूसरा कोई ऑपरेटिंग सिस्टम है तो यहाँ पे आप होम पे जाना, यहाँ अदर डाउनलोड्स पे क्लिक करना, जो भी चाहिए आपको सोर्स कोड चाहिए, या फिर अगर आप डॉकर के अंदर में कुछ डेवलपमेंट करना चाहते हो तो यहाँ पे डॉकर का भी I M G file मिलेगा, यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो, ओके। और अगले अलग अलग डिस्ट्रीब्यूशन, लिनक्स का डिस्ट्रीब्यूशन है तो उसके लिए यहाँ पे आपको सारे के लिए डाउनलोड करने का ऑप्शन मिल जाएगा, ओके। इसे सिर्फ डाउनलोड करके इंस्टॉल कर देना आपके सिस्टम में और कुछ नहीं करना है, इसे एक बार भी ओपन नहीं करना है। और डाउनलोड कर इंस्टॉल करने के बाद आपको अगर आप देखना चाहते हो इसे सपोज कि क्लिक करो, यहाँ पे मैं विंडो में दिखाता हूँ किस तरीके से हम इसे काम करेंगे, ओके।
ये थोड़ा सा टाइम लगेगा इसे इंस्टॉल होने में। और एक और कोड एडिटर आपके पास होना चाहिए, जो कि मैं विजुअल स्टूडियो कोड को प्रेफर करूँगा इस कोर्स के अंदर में। आप चाहे सबलाइम ब्रैकेट या फिर एटम कोई भी यूज़ कर सकते हैं ओके लेकिन मैं प्रेफर करूँगा यहाँ पे विजुअल स्टूडियो कोड तो आप यहाँ पे नॉर्मल जाना विजुअल स्टूडियो कोड के ऊपर में। यहाँ पे क्लिक करके अगर आपके पास मैक लिनक्स वगैरह है तो यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। विंडोज़ के लिए है तो ऑटोमेटिकली ये डिटेक्ट कर लेगा। यहाँ पे आप क्लिक करके विंडो के लिए डाउनलोड कर सकते हैं ओके तो ये मेरा नोड भी डाउनलोड हो चुका है और ये देखो ये विजुअल स्टूडियो कोड भी यहाँ पे डाउनलोड हो चुका है। मैं यहाँ पर नोड को इंस्टॉल कर लेता हूँ। मेरे में पहले से ही मेरे सिस्टम में इंस्टॉल है, लेकिन मैं दिखाता हूँ आपको। ओके ये थोड़ा सा टाइम लगेगा कैलकुलेटिंग स्पेस रिक्वायरमेंट को दिखेगा यहाँ पे। और नोड जब आप यहाँ पे सिर्फ नेक्स्ट नेक्स्ट करके आपको इंस्टॉल करना ओके और यहाँ पे क्या करना है नेक्स्ट तो ऐसा लाइसेंस एग्रीमेंट मैंने फटाफट पढ़ लिया है, आप बैठ के पढ़ लेना, जितना टाइम मिले उतना देर में आप पढ़ सकते हो आराम से। यहाँ पे नेक्स्ट करना, उसके बाद जो भी ड्राइव में आप सेट करना चाहो वहाँ पे कर सकते हो ओके यहाँ पे नेक्स्ट नेक्स्ट, ये रहने दोगे तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, अगर ये अनटिक भी रहेगा तो कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे आपको नेक्स्ट करना है ओके इंस्टॉल। अब ये जितना टाइम लगेगा आप फटाफट ये इंस्टॉल हो जाएगा ओके ये नोड यहाँ पे मेरा नोड इंस्टॉल हो रहा है, तब तक मैं यहाँ इधर विजुअल स्टूडियो कोड को भी इंस्टॉल कर लेता हूँ ओके इसे मैं ओपन किया यहाँ पे, और इसे भी वैसे ही क्लिक क्लिक करके सारे चेक मार्क को ओपन करके यहाँ इसे भी इंस्टॉल कर लेना ओके ये इसे लाइसेंस एग्रीमेंट को आप थोड़ा टाइम दे के पढ़ लेना क्या क्या चीज़ बोल रही है। नेक्स्ट, ये सारे को चेक रहने देना ऐसे ही, वहाँ पे हम नेक्स्ट करेंगे, इंस्टॉल। ये थोड़ा सा टाइम लगेगा, मे बी एक मिनट का ले सकता है दोनों इंस्टॉल होने में, उसके बाद बहुत आसानी से इंस्टॉल हो जाएगा। जब आपको इंस्टॉल हो जाए तब आपको नॉर्मल क्या करना है, कमांड प्रॉम्प्ट या फिर आप पावर सेल को भी ओपन कर सकते हो ओके या फिर आप गिट बैश को भी ओपन कर सकते हो, लेकिन मैं यहाँ पे कमांड प्रॉम्प्ट को ही ओपन करूँगा क्योंकि मैक्सिमम यूजर के लैपटॉप में कमांड प्रॉम्प्ट रहता है जी। अगर विंडोज़ में अगर प्रेफर करो तो कमांड प्रॉम्प्ट आपको बहुत आसानी से मिल जाएगा ओके तो यहाँ जाओ, आराम से आपको कमांड प्रॉम्प्ट मिल जाएगा, इसे ओपन कर लो। कमांड प्रॉम्प्ट ओपन होते ही सबसे पहले आपको यहाँ पे एक कमांड लिखना है। अगर आपके सिस्टम में नोड इंस्टॉल हो जाए तब ये डालना है, ठीक है। यहाँ लिखेंगे हम नोड और डैश भी लिखेंगे, ऑटोमेटिकली जो भी नोड का वर्जन होगा वो मुझे यहाँ पे दिख जाएगा। अगर आपके सिस्टम में नोड इंस्टॉल नहीं होगा तो कुछ ये इस तरीके के यहाँ पे दिखाएगा ओके ओके जब आपके सिस्टम में नोड इंस्टॉल हो जाए तो आपको क्या करना है, आराम से वो अपने कमांड प्रॉम्प्ट को ओपन करना है, या फिर कोई भी पावर सेल कोई भी यूज़ कर सकते हो ओके यहाँ पे आपको नोड लिखना है और डैश भी लिखेंगे तो ऑटोमेटिकली आपका नोड का यहाँ पे वर्जन दिखा देगा। कुछ प्रॉब्लम यहाँ पे आ रहा है, शायद हो सकता है फाइल टाइप मैंने ऐड नहीं किया यहाँ पे ओके इसके लिए मैं क्या करूँगा, यहाँ पे आपको अपने लोकल डेस्क सी के अंदर जाना है, वहाँ पे प्रोग्राम फाइल्स के अंदर में जाना है आपको ओके अब यहाँ पे आपको सर्च करना है नोड कहाँ मिलेगा आपको, ये रहा नोड मिला आपको। तो ये जो नोड का जो फाइल पाथ है इसे यहाँ से हम क्या करेंगे, कॉपी करेंगे ओके यहाँ से मैं कॉपी किया और this PC पे जाकर मैं यहाँ पे राइट क्लिक कर दूंगा ओके और यहाँ पे प्रॉपर्टी पे क्लिक करूँगा और यहाँ पे थोड़ा सा यहाँ पे देखो आपको एडवांस सिस्टम सेटिंग मिलेगा, यहाँ पे आपको क्लिक करना है और एडवांस सिस्टम सेटिंग के बाद यहाँ पे जाकर इन्वायरमेंट वेरिएबल पे क्लिक करना है ओके और यहाँ पे हम पाथ पे जाएंगे और उसे मैं एडिट करने की कोशिश करूँगा ओके और यहाँ पे देखो मैं न्यू पे क्लिक करूँगा और यहाँ पे जो नोड को कॉपी करके मैं लाया था नोड वाले फाइल को, यहाँ पे जाकर के मैं इसे पेस्ट करके सेव कर दूँगा ओके आपको ऐड ये प्रोसेस कंप्लीट कंपलसरी है क्योंकि अगर आप हो सकता है ऑटोमेटिकली आपका एनवायरनमेंट वेरिएबल सेट नहीं होता है तो आप यहाँ पे इसे एनवायरनमेंट वेरिएबल को सेट कर सकते हो ओके अब जाकर के मैं इसे क्लोज करूँ ओके और यहाँ पे फिर से मैं कमांड प्रॉम्प्ट को ओपन करूँ, रन एज एडमिनिस्ट्रेटर करेंगे। अगर पहली बार आप यूज़ कर रहे हो तो रन एज एडमिनिस्ट्रेटर कर लेना, ओके। ये हो गया आपके सामने। अब अगर मैं जाकर के इसमें नोड डैश we करूँ तो ऑटोमेटिकली मुझे यहाँ पे नोड का जो भी वर्जन है, जैसे सपोज कीजिए 18.13.0, क्योंकि यही मैंने इंस्टॉल किया था यहाँ पे। अगर आप देखो तो नोड का जो वर्जन मैं यहाँ पे डाउनलोड किया था 18.13.0, जो कि long term long term support वाला वर्जन है, इसे मैं यहाँ पे डाउनलोड किया था, ओके। और इसके साथ साथ एक और चीज़ इंस्टॉल हुआ होगा जो कि एनपीएम। बिना नोड के हमारे सिस्टम में विंडोज़ में एनपीएम इंस्टॉल नहीं हो सकता, ठीक है। तो ये अगर हमें सर्च करो यहाँ पे लिख के एनपीएम डैश बी, तो ऑटोमेटिकली यहाँ मुझे जो एनपीएम का जो वर्जन है वो दिखा देगा। अब आपके मन में आएगा कि मैं नोड को क्यों इंस्टॉल करूँ। तो अगर आप जाओ यहाँ पे Tailwind CSS का ऑफिशियल वेबसाइट पर अगर जाओ यहाँ पे, और यहाँ देखो यहाँ पे गेट स्टार्ट पे आपको क्लिक करना है, ओके। अब देखो सबसे पहला जो इंस्टॉलेशन का है Tailwind CLI का, यहाँ पे भी हम जो इंस्टॉल करेंगे ये भी यहाँ पे एनपीएम से ही इंस्टॉल करेंगे। अगर दूसरा ऑप्शन अगर मैं देखूँ पोस्ट CSS का, यहाँ पे भी एनपीएम है, तो हमारे पास नोड कंपलसरी हो जाता है इंस्टॉल करना। और अगर कोई भी अगर अदर फ्रेमवर्क के साथ भी अगर आप काम, काम कर रहे हो तो आपके सिस्टम में बस नोड इंस्टॉल होना चाहिए, कोई ओपन नहीं करना है, ऑटोमेटिकली सारा काम Tailwind CSS automatically कर लेगा। अगर आप सिर्फ डेवलपमेंट पर्पस के लिए टेलविंड का यूज़ करना चाहते हो तो यहाँ पे आप जाकर के प्ले सीडन का यूज़ कर सकते हो, ओके। यहाँ पर प्ले सीडन पर क्लिक करना है, यहाँ से इसको कॉपी कर लेना है, या फिर आप यहाँ से प्ले सीडन का जो लिंक है इसे भी आप कॉपी कर सकते हैं। ये केवल डेवलपमेंट पर्पस के लिए, इसे आप प्रोडक्शन में यूज़ नहीं करें, मे बी प्रॉब्लम आ सकता है, ओके। इसे आप क्या करना, कॉपी कर लेना यहाँ से, ये जो मैं यहाँ पे स्क्रिप्ट है इसे यहाँ से आप आराम से कॉपी कर लो। और ये मैं विजुअल स्टूडियो कोड अगर आप सपोज कीजिए यहाँ पे जाकर के मैं अपने प्रोजेक्ट को क्रिएट करना चाहता हूँ, ओके। तो यहाँ पे जाकर के मैं सबसे पहले लिखूंगा सी एम डी ऑटोमेटिकली, ठीक है। यहाँ मेरे सामने कमांड प्रॉम्प्ट ओपन हो जाएगा, ठीक है। अब कमांड प्रॉम्प्ट के साथ सपोज कि इसी फोल्डर के साथ मैं अगर विजुअल स्टूडियो कोड को ओपन करना चाहता हूँ तो ये कमांड प्रॉम्प्ट लिखूंगा ऑटोमेटिकली कोड और स्पेस देकर डॉट लगाऊंगा और एंटर दबाऊंगा तो भी कमांड प्रॉम्प्ट ओपन होगा। या फिर एक और ऑप्शन है आपके सामने, इस फोल्डर में जाना है, यहाँ पे आपको राइट क्लिक करना है, ओके। और यहाँ पे जाकर ओपन विथ कोड करोगे तो भी इसी फोल्डर के साथ जो आपका विजुअल स्टूडियो कोड है ये ओपन हो जाएगा, ओके। ओके, तो अब हम यहाँ पे टेलविंड को लिखने वाले हैं। टेलविंड में कैसे हम कमांड को लिख सकते हैं वो मैं आपको दिखाता हूँ। आप कोई भी कोड एडिटर ओपन कर सकते हो जो भी आपको पसंद आए, ठीक है। मैं यहाँ पे विजुअल स्टूडियो कोड प्रेफर करूँगा और मैं क्यों प्रेफर करता हूँ वो भी आपको पता चलेगा आगे, क्योंकि यहाँ मैं एक एक्सटेंशन को डालूंगा जो कि मुझे Tailwind CSS के कोड लिखने में बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा, ओके। इसलिए मैं यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ ये हमें अपने कोड एडिटर जो कि वी एस कोड है। या अगर यहाँ पे देखो तो Tailwind CSS का एक इंटेलिजेंस नाम का एक प्लगइन सॉरी एक्सटेंशन होता है जो मैं इंस्टॉल करने वाला हूँ। अभी रुक जाइए, अभी पहले मैं नॉर्मल चीज़ों को यहाँ पर हम इंस्टॉल करते हैं, ओके। इसके बाद हम Tailwind CSS का जो इंटेलिजेंस है इसको हम इंस्टॉल करेंगे, ओके। तो यहाँ नॉर्मल मैं यहाँ पे विजुअल स्टूडियो कोड को ओपन कर लिया, ओके। एक और चीज़ मैं यहाँ पे इंस्टॉल करने वाला हूँ वो है लाइव सर्वर। आप क्या करना, एक्सटेंशन में जाकर के लाइव सर्वर सर्च करना, ओके।
ओके, आपको यहाँ पे लाइव सर्वर सर्च करना है और इसे आप इंस्टॉल करना है अपने विजुअल स्टूडियो कोड के अंदर में। और दूसरे नंबर पे जो है वो आप यहाँ पे टेलविंड का जो इंटेलिजेंस है, ये जो आईडी है, इसे आप इंस्टॉल कर लेना। ओके, यहाँ कॉपी कर लो, इसका नाम Tailwind C S S intelligence करके इसे मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ और इसका जो एक्सटेंशन है यहाँ पे सर्च करके इसके अंदर मैं इसे सर्च कर लेता हूँ। ओके, तो यहाँ मिल जाएगा Tailwind C S S intelligence करके, जो कि आप अगर देखो तो यहाँ पे टेलविंड लैब ने इसे क्रिएट कर रखा है। ओके, तो मैं यहाँ पे इसे भी इंस्टॉल कर लेता हूँ। अभी हम केवल प्ले सी डी एन का यूज़ करने वाला हूँ नॉर्मल सबसे पहले तो। ओके, तो मैं यहाँ पे एक नया फाइल क्रिएट कर लेता हूँ जिसका नाम रखता हूँ मैं index dot H T M L. Okay, यहाँ मेरा index dot H T M L create हो गया। अब मैं जाऊँगा टेलविंड की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाऊँगा यहाँ पे और इसे बैक किया यहाँ पे, और यहाँ पर जाकर सबसे पहले टेलविंड की ऑफिशियल साइट पे मैं पहुँच गया। गेट स्टार्टर पे मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा, यहाँ प्ले सी डी एन पे क्लिक करेंगे और ये जो टोटल कोड है इसे मैं आपसे कॉपी कर लूँगा। या फिर अगर आप किसी H T M L page में इंटीग्रेट करना चाहते हैं पहले से ही है तो यहाँ पे केवल इस स्क्रिप्ट को कॉपी कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे पूरा नया क्रिएट कर रहा हूँ तो यहाँ से मैं इसे कॉपी कर लेता हूँ। ओके, और यहाँ पे जाकर के कंट्रोल we से पेस्ट कर दूँ। ओके, इसे मैं अभी अगर सेव किया और इसे राइट क्लिक करके ओपन विथ लाइव सर्वर करूँगा तो ये किस तरीके का दिखेगा Tailwind CSS का यूज़ करके, वो मैं अभी आपको दिखाता हूँ। ओके, इसे मैं ओपन कर दिया तो इस तरीके की मुझे कुछ हेलो वर्ड यहाँ पे दिख रहा है। अब अगर मैं सपोज कि इसमें कुछ स्टाइल वगैरह ऐड करना चाहता हूँ, यहाँ मैं जितना भी कमांड लिखने वाला हूँ वो मैं बिल्कुल आपको एक्सप्लेन कर दूंगा कि मैं कोई भी चीज़ क्यों लिख रहा हूँ। अगर सपोज ये टेक्स्ट थ्री एक्सएल लिखूंगा तो क्यों लिखूंगा, ये अगर यहाँ पे देखिए, अगर यहाँ पे text three XL font bold, ये सब आपको अभी समझ नहीं आ रहा है, मे भी आपको समझ में आ जाए या फिर नहीं समझ में आए तो कोई दिक्कत नहीं, मैं आपको एक एक चीज़ एक्सप्लेन कर दूंगा कि कोड मैं कहाँ से लाया और एक्चुअली आप इसका क्या मतलब होता है, ये भी चीज़ मैं आपको एक्सप्लेन कर दूँगा। ओके, ये नॉर्मल मेरा हो गया, इसको थोड़ा साइज बढ़ा कर लेता हूँ इसके टेक्स्ट का। ओके, तो इसके सेटिंग में गया और इसको 18 से 20 कर देता हूँ। ओके, अब जाकर के अगर मैं देखूँ तो थोड़ा सा बड़ा हुआ है इसका साइज। ओके ओके, अब देखो इसका थोड़ा साइज तो यहाँ बड़ा हुआ है यहाँ पे। अब देखो सपोज कीजिए यहाँ पे लिखा हुआ है एच वन टैग में हेलो वर्ल्ड लिखा हुआ है, इसके जस्ट नीचे मैं एक बटन क्रिएट करता हूँ। ओके, तो बटन में सबसे पहले क्या डालते हैं हम, नॉर्मली यहाँ पे मैं लिखता हूँ बटन और बटन में इसका नाम रख देता हूँ सबमिट। ओके, और यहाँ पे एक मैं क्लास ऐड करूँगा। ओके, मैं यहाँ पे बिना H T M L page को लीव किए यहाँ पे मैं इस पेज को स्टाइल करने वाला हूँ। ओके, यहाँ सबसे पहले मैं नॉर्मल क्लास डालते हैं। ओके, क्लास के अंदर में यहाँ मैं सबसे पहले बैकग्राउंड कलर डालना चाहूँ। ओके, तो यहाँ लिखूंगा बैकग्राउंड कलर के लिए हम लिखेंगे बी जी, और सपोज कीजिए मैं यहाँ पे ग्रे कलर डालना चाहता हूँ, ग्रे और डैश 500। अभी आपको समझ में नहीं आएगा कि मैं बी जी ग्रे 500 के अपने मन से लिख दिया, नहीं, मैं कुछ भी अपने मन से लिख रहा हूँ। मैं इस एक बटन क्रिएट कर लेता हूँ, फिर मैं आपको दिखाऊंगा कि मैं बैकग्राउंड कहाँ से लाया, जो इसका टेक्स्ट साइज है वो कहाँ से लाया, और सारी चीज़ों को मैं आपको एक्सप्लेन करूँगा। थोड़ा सा पेशेंस रखिए, मैं सब चीज़ बता दूंगा आपको। तो ये बैकग्राउंड हो गया। अगर मैं इसको सेव करूँ यहाँ पे तो आप देखना यहाँ पे एक बटन बन के आ गया। अब यहाँ पे बटन में कुछ मार्जिन और पैडिंग देना चाहूँगा। ओके, जैसे सपोज कीजिए मैं यहाँ पे पैडिंग देना चाहूँगा। ओके, तो मैं पैडिंग 2 डाला, ये देखो थोड़ा ऑटोमेटिकली बड़ा हो गया। अब सपोज कीजिए मैं इसे राउंडेड बनाना चाहता हूँ। ओके, तो इसके लिए मैं डालूंगा राउंडेड। अब देखो इसके जो चारों साइड से राउंडेड हो गया। अगर सपोज कीजिए जो इसका टेक्स्ट कलर है उसको अगर मैं सपोज कीजिए चेंज करना चाहता हूँ तो लिखूंगा टेक्स्ट डैश वाइट। ओके, अब देखो ये टेक्स्ट जो है वाइट कलर का आ गया। अब मुझे ऊपर वाले और नीचे वाले टेक्स्ट के बीच में थोड़ा सा मार्जिन चाहिए, तो मैं लिखूंगा मार्जिन टॉप, और जैसे सपोज कीजिए मुझे ट्वेंटी पिक्सल चाहिए या फिर ट्वेंटी फाइव पिक्सल चाहिए, तो मैं नॉर्मल यहाँ पे पाँच डालूंगा, M T five. Okay, margin top five automatically अभी समझ आऊँगा कि किस तरीके से ये काम करता है। ओके, अब यहाँ मार्जिन टॉप मेरा फाइव हो गया। अब मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ कि ये कोड जो है मैं कहाँ से लाया, ये बैकग्राउंड बीजी कलर या फिर ये पैडिंग या फिर राउंडेड, ये टेक्स्ट जो चीज़ें ये सब कहाँ से आ रहा है। ओके, तो आराम से आपको क्या करना है, Tailwind की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर मैं आपको जाना है। यहाँ से आराम से Tailwind की ऑफिशियल वेबसाइट पर आराम से आ जाओ, यहाँ पे गेट स्टार्टर पे क्लिक करो, थोड़ा सा यहाँ पे स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पे सारी चीज़ आपको मिलेगा। यहाँ पे देखो कलर का कोई भी कहीं ना कहीं ऑप्शन होगा, यहाँ पे ये टाइपोग्राफी के बारे में, ये देखो टेक्स्ट कलर हो गया। यहाँ पे अगर सपोज कि मैं इस टेक्स्ट कलर पे क्लिक करता हूँ तो अब देखो यहाँ पे काफ़ी सारा कलर का यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है। अगर सपोज ये टेक्स्ट कलर आप कर ये यूज़ करोगे तो ये देखो ये कलर इंप्लीमेंट हो जाएगा। ये पहले से ही प्री डिफाइन है काफ़ी सारा चीज़ें। हो सकता है आपको यहाँ मन करे कि नहीं मुझे वॉलेट में कुछ और ग्रेडियंट वाला कलर चाहिए, तो वो भी आप ऐड कर सकते हो, वो भी मैं आपको बताऊँगा। ओके, नॉर्मल आप देख लो इतना सारा पहले से ही कलर इसके अंदर डाला गया है। जैसे सपोज कीजिए इसका एक तरीका होता है समझने का, जैसे सपोज कीजिए मैं यहाँ पे रेड लेके जाता हूँ, जो कि रेड नॉर्मल आप बहुत आसानी से हर किसी को समझ में आ जाएगा। ओके, देखो यहाँ पे रेड जैसे सपोज कीजिए, यहाँ देखो आप रेड फिफ्टी, रेड वन हंड्रेड, red twenty, तो मतलब जो सबसे कम वाला, जैसे सपोज कि रेड फिफ्टी होगा इसका ओपेसिटी सबसे कम होगा, रेड वन हंड्रेड इसका थोड़ा हाई ओपेसिटी होगा, और इसका जो, और यहाँ पे रेड टू हंड्रेड इसका थोड़ा और हाई ओपेसिटी। इस तरीके से अगर सपोज कीजिए नाइन हंड्रेड जो होता है वो मैक्सिमम ओपेसिटी होता है। ओके, अभी मैं आपको यूज़ करके दिखाता हूँ। जैसे सपोज कीजिए जो मेरा टेक्स्ट कलर है उसको अगर मैं सपोज कीजिए यहाँ पे व्हाइट को चेंज करके रेड कर दूँ। ओके, सपोज कि नॉर्मल रेड करूँगा तो यहाँ पे कोई भी चीज़ें यहाँ पे अप्लाई नहीं होगा। रेड मुझे यहाँ पे कम से कम रेड फिफ्टी से स्टार्ट करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे डाला गया है रेड फिफ्टी से। अगर आप ध्यान से देखो, सॉरी इस डॉक्यूमेंटेशन को देखो तो मिनिमम जो सबसे कम है यहाँ पे रेड का वो यहाँ पे टेक्स्ट रेड फिफ्टी है, नॉर्मल रेड यहाँ पे नहीं है। यहाँ पे अगर आप देखो कहीं पे भी सर्च कर देखो तो नॉर्मल रेड आपको नहीं मिलेगा। ओके, तो यहाँ पे नॉर्मल यहाँ पे आप यहाँ पे टेक्स्ट रेड फिफ्टी से स्टार्ट कर सकते हो। ओके, अब सपोज कि इसको मैं अगर मैं बढ़ाते जाऊँ, अगर मैं सपोज कीजिए इस फिफ्टी को मैं चेंज करके यहाँ पे फाइव हंड्रेड कर दूँ तो ऑटोमेटिकली देखना ये जो टेक्स्ट है वो थोड़ा सा डार्क हो जाएगा। ओके, ये देखो थोड़ा सा डार्क हुआ। इसी चीज़ को अगर सपोज कीजिए मैं नाइन हंड्रेड कर दूँ तो बिल्कुल ही एकदम रेड, एकदम डीप रेड कलर में आ जाएगा। ओके, अगर सपोज इसी तरीके से आप बैकग्राउंड कलर में भी ऐड कर सकते हैं। अगर सपोज कीजिए बैकग्राउंड कलर यहाँ पे ग्रे नाइन हंड्रेड है या फिर ग्रे टू हंड्रेड है तो आप जाना आराम से, सेम वही प्रोसेस होता है। यहाँ पे जो टेक्स्ट डाला गया उसकी जगह आप बीजी डाल सकते हो। और कहीं पे देखना बैकग्राउंड कलर इसमें कहीं होगा, ये देखो बैकग्राउंड से रिलेटेड चीज़ें हैं, यहाँ देखो बैकग्राउंड कलर है, इसे मैं अगर नया टैब में ओपन करता हूँ। तो यहाँ पे भी देखो बैकग्राउंड से रिलेटेड भी सारी चीज़ें उसी तरीके से प्रॉपर्टीज है। आप एक बार आराम से अगर डॉक्यूमेंटेशन को पढ़ोगे ना, आराम से इसे ओपन कर लो। शुरू में थोड़ा सा दिक्कत होगा कि ये क्यों लिखा हुआ बैकग्राउंड के लिए 200 क्यों लिखूँ, ऐसे सब चीज़ें, लेकिन कोई दिक्कत नहीं। आप थोड़ा सा अगर एक्सपीरियंस हो जाओगे तो आराम से आप बहुत तेज़ी से इसमें इसके अंदर में काम कर सकते हो। ओके, अब यहाँ पे देखो सारा का कलर शेड यहाँ पे दिया गया है, कौन सा कलर आप यूज़ करना चाहते हो, इसे स्क्रॉल करो और अपने मन से यूज़ कर लो। ये तो जो दिया गया है डॉक्यूमेंटेशन के अंदर में हो गया। सपोज कीजिए आपको कोई और कलर ऐड करना है, जैसे सपोज कीजिए इस 500 और 600 के बीच का कोई कलर आपको ऐड करना है, तो नॉर्मल आप यहाँ उसके लिए आप हेक्स कोड को जनरेट कर लो। तो गूगल में जाकर लिखना आपको कलर पिकर, ओके, और कलर पिकर को आपको सर्च कर लेना है गूगल में, जो भी कलर पिकर मिलेगा यहाँ से आप हेक्स कोड जनरेट करना। जैसे सपोज कीजिए मुझे इस ग्रीन कलर में ये शेड चाहिए, ठीक है, एकदम जो ये दिख रहा है इस ये शेड चाहिए, मे भी हो सकता है उस डॉक्यूमेंटेशन में नहीं हो, तो आराम से क्या करना है, इस हेक्स कोड को यहाँ से मैं यहाँ से कॉपी करूँगा। ओके, अब मैं दिखाता हूँ इसे कैसे यूज़ करूँगा, ठीक है। इसे गया यहाँ पे, और सपोज कीजिए इस बैकग्राउंड कलर में मैं यूज़ करना चाहूँगा इस कलर पिकर का ये, ये जो मेरा कलर है यहाँ पे, ये ग्रीन इस टाइप का जो कलर है उसे, ओके, और इस बैकग्राउंड कलर को यहाँ से मैं इतना दूर को डिलीट करूँगा, यहाँ मैं ब्रैकेट ऐड करूँगा, और जो कॉपी यहाँ से कोड कॉपी करके लाया था हेक्स कोड कैसे मैं कॉपी सेव करके सेव कर दिया, देखो ये ऑटोमेटिकली कलर डिटेक्ट कर लेते हैं। इस तरीके से भी आप कलर को ऐड कर सकते हैं। उसी तरीके से अगर सपोज कि आप टेक्स्ट में कुछ चीज़ें ऐड करना चाहते हैं, जैसे सपोज कीजिए यहाँ पे टेक्स्ट रेड डाला गया, तो यहाँ से टेक्स्ट को हटाऊंगा यहाँ से, और इसके अंदर मैं कोई कलर अगर और डालना चाहता हूँ, जैसे सपोज कि मैं ब्लू स्टेप में कुछ कलर डालना चाहता हूँ, ठीक है, मुझे ये कलर पसंद आ गया अपने साइट के लिए। आपको कोई कलर पसंद आ सकता है, जरूरी नहीं है कि यही कलर जो मैं बता रहा हूँ वही करो, जो मन में आए वो यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। एकदम हंड्रेड परसेंट कस्टमाइजेशन का आपको टेलविंड ऑप्शन देता है। ओके, तो बहुत सारे लोग पहले ही घबरा जाते हैं कि क्या बता रहा है क्या नहीं बता रहा। ये एकदम नॉर्मल है, नॉर्मल आपको बीजी लिखना है, उसके बाद जो कोड है उसे कॉपी करके यहाँ पे चिपका देना है। ये टेक्स्ट में टेक्स्ट तरीके से चिपकाना है, उसी तरीके से मार्जिन में कैसे काम करेगा वो भी मैं आपको बता देता हूँ। ओके, तो ये देख लिया हमने कलर के बारे में, सबसे पहले मैंने आपको बता दिया कि कैसे हम कलर को चूज कर सकते हैं। जो कलर दिया गया है वो तो ठीक है, अगर नहीं दिया गया तो आराम से इसे कॉपी करो और उसी के अंदर हम पेस्ट कर दो। ओके, और सपोज कीजिए मैं टेक्स्ट के अंदर में फिर से हम यहाँ पे ब्रैकेट का यूज़ करेंगे, कंट्रोल बी से पेस्ट, सेव। अब जाकर फिर पेज को देखो तो ये देखो आराम से ब्लू स्टेप में यहाँ पे आ गया। तो आपने देख लिया कैसे हम टेक्स्ट के कलर में अपने हिसाब का भी कलर ऐड कर सकते हैं, जो डॉक्यूमेंटेशन में दिया गया है उसे भी हम ऐड कर सकते हैं। ओके, अब चलते हैं सबसे पहले हमने टेक्स्ट के बारे में देख लिया, अब हम मार्जिन और पैडिंग को देखते हैं कि मार्जिन और पैडिंग को हम कैसे देख सकते हैं। ओके, तो मार्जिन और पैडिंग तो आपको पता होगा ना, जैसे सपोज कीजिए ये मेरा बटन है, ओके, इस बटन के टेक्स्ट के बाद जो मेरा स्पेस है, और अगर मैं थोड़ा इसको जूम करता हूँ, ओके, ये देखो ये जो टेक्स्ट है, इस टेक्स्ट के बाद जो ये मेरा स्पेस है यहाँ से इस ग्रीन में जितना भी, वो मेरा पैडिंग हो गया, और इसके बाद जितना भी स्पेस है वो मेरा मार्जिन में काउंट हो गया। जैसे सपोज कि मैं यहाँ पे अगर मैं अपने कोड को दिखाऊँ आपको, तो यहाँ मैं लिख रखा हूँ इस बटन में मार एम मार्जिन टॉप फाइव, तो ये ऑटोमेटिक जो ऊपर से नीचे के स्पेस ये जो बन के आ रहा है ये मेरा मार्जिन हो गया, ओके। और ये जो टेक्स्ट और इस बैकग्राउंड के बीच का जो स्पेस है वो मेरा पैडिंग हो गया। तो आपको पैडिंग और मार्जिन समझ में आ गया होगा। जो आपका एलिमेंट होता है उसके जस्ट बाद का जो स्पेस होता है वो उसे हम पैडिंग बोलते हैं, और उस एलिमेंट के पूरे बाहर का जो स्पेस होता है उसे हम मार्जिन बोलते हैं, ओके। इसे समझने के लिए एक और मैं आपको डायग्राम दिखाता हूँ। यहाँ पे इंस्पेक्ट पर क्लिक करेंगे, ओके, और यहाँ पे अगर यहाँ क्लिक करो तो ये देखो, ये जो इस ये जो आपको ये फोटो दिख रहा है ये थोड़ा बड़ा कैसे होगा, ये पता नहीं ये बड़ा हो, मैं यहाँ पे जूम करके लगा दूंगा, ठीक है। तो सपोज कीजिए ये देखो सबसे पहले आपका यहाँ पे कंटेंट आ जाएगा, कंटेंट के जस्ट बाद आपको पैडिंग आएगा, उसके बाद आपका बॉर्डर आ गया, और बॉर्डर के जस्ट बाद आपका मार्जिन आएगा, ठीक है। ये आपका जो सपोज कीजिए कंटेंट हो गया, इसके जस्ट बाद आपका पैडिंग हुआ, पैडिंग के जस्ट बाद आपका बॉर्डर होगा। सपोज कीजिए मैं यहाँ पे बॉर्डर नहीं लगाया हूँ, अगर लगाना चाहूँ तो लगा सकता हूँ। अगर सपोज कीजिए मैं अगर बॉर्डर लगाना चाहता हूँ यहाँ पे तो यहाँ बॉर्डर ऐड कर सकता हूँ, ओके। यहाँ जो बॉर्डर के बाद होगा वो मेरा मार्जिन होगा, और बॉर्डर से जो पहले होगा वो मेरा पैडिंग होगा, ओके। बॉर्डर से पहले और ये जो मेरा जो एलिमेंट है उसके बाद वो मेरा पैडिंग होगा, ओके। तो आपको यहाँ पे मार्जिन और पैडिंग समझ में आ गया, ओके। अब मैं बताता हूँ कि सपोज कीजिए यहाँ पे मैं लिख रखा हूँ एम टी फाइव मतलब मार्जिन टॉप फाइव, ये कैसे आपको पता चलेगा। इसके लिए भी डॉक्यूमेंटेशन को आपको जाना पड़ेगा और आराम से जाइए यहाँ पे। देखिए यहाँ पे पैडिंग और मार्जिन का एक अलग ही सेक्शन बना हुआ है, ठीक है। तो आपको यहाँ पे पैडिंग पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे ध्यान से देखो पी जीरो का क्या मतलब हुआ, पैडिंग जीरो, पैडिंग समझ गए ना, चारों साइड से पैडिंग होता है, मार्जिन भी चारों साइड से होता है, ओके। या फिर स्पेशल एक ही साइड से डालना चाहते हैं तो वो आपको बताना पड़ेगा कि हम मुझे केवल पैडिंग टॉप चाहिए, बॉटम चाहिए, या फिर एक्स एक्सिस में चाहिए, या फिर वाई एक्सिस में चाहिए। अगर आपको एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस नहीं पता तो आप यहाँ पे इस इमेज को देख सकते हैं, एक्स एक्सिस कौन सा होता है और वाई एक्सिस कौन सा होता है, ओके। तो आप यहाँ पे देख लो, देखो P Y padding Y axis के अंदर में सपोज कीजिए अगर जीरो लिखते हो तो पैडिंग टॉप भी जीरो होगा और पैडिंग बॉटम भी जीरो होगा, ठीक है। वाई एक्सिस तो आपको पता होना ये वाई एक्सिस होता है, वर्टिकल जो होता है वो वाई एक्सिस होता है और हॉरिजॉन्टल जो होता है वो मेरा एक्स एक्सिस होता है, ओके। अब देखो थोड़ा सा मैं अगर इसे नीचे स्क्रॉल करूँ तो अब यहाँ पे देखो आराम से कुछ नंबर यहाँ पे डाला गया होगा। सपोज कीजिए यहाँ देखो पी वन मतलब पैडिंग चारों साइड से मुझे चाहिए कितना, फोर फोर पिक्सल। अगर पी वन कहीं पे लिखा होगा मतलब फोर पिक्सल होगा। सपोज कीजिए पी एक्स वन लिखा हुआ है मतलब पैडिंग एक्स एक्सिस के अंदर में फोर पिक्सल का होगा। यहाँ पे आप देखो लिखा हुआ है वो जितना भी, जैसे यहाँ का वैल्यू अगर वन होगा तो मतलब फोर होगा। यहाँ पे अगर सपोज कीजिए वन पॉइंट फाइव होगा तो वन पॉइंट फाइव इंटू जो फोर होता है वो जो उसका वो वैल्यू सिक्स होगा, ओके। एक्चुअली वन पॉइंट फाइव यहाँ पे देखो सिक्स हो गया। इस तरीके से यहाँ पर सपोज कीजिए सेवन होगा तो उसका कितना वैल्यू होगा आप मुझे कमेंट में बता सकते हो, ओके। अगर सपोज कीजिए देखो पैडिंग नॉर्मल एक पहले मेरा पैडिंग हो गया, उसके बाद पैडिंग टॉप और टू पॉइंट फाइव, तो टू पॉइंट फाइव को अगर हम फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो वो टेन हो जाएगा। इस तरीके से चार के हायरार्की में चलते रहता है। जैसे सपोज कीजिए यहाँ पे पैडिंग बॉटम फोर लिखा गया, मतलब पैडिंग बॉटम में सिक्सटीन पिक्सल होगा, यहाँ पे आप देख सकते हो। इसी तरीके से ये पूरा का पूरा Tailwind का जो पैडिंग और मार्जिन का जो कॉन्सेप्ट है वो फोर के मल्टीपल में जाता है, ओके।
अब यहाँ पे देखो पैडिंग फोर्टी लिखा हुआ, मतलब पैडिंग चारों साइड से मुझे 160 पिक्सल का होना चाहिए, मतलब 40 into four is equal to one sixty, okay. और जैसे सपोज कि पी वाई फोर्टी लिखा हुआ है, मतलब पैडिंग वाई एक्सिस के अंदर में 160 पिक्सल। आप यहाँ पे एक्सप्लेनेशन भी देख सकते हो कि कितना एक्सप्लेन होगा, ओके। तो ये तो आप समझ में आएगा पैडिंग क्या होता है, पैडिंग कैसे वैल्यू को हम लिख, जैसे सपोज कीजिए इस कोड में मैंने लिख लिख रखा हूँ यहाँ पे, अगर देखो तो यहाँ पैडिंग टू लिख रखा हूँ, तो इसका मतलब क्या हुआ, पैडिंग चारों साइड से टॉप बॉटम लेफ्ट राइट चारों साइड से एट पिक्सल का। यहाँ पे ये डायरेक्टली आपको एट पिक्सल रिप्रेजेंट नहीं करेगा, लेकिन हाँ पैडिंग पी टू का मतलब होता है और सिक्सटीन पिक्सल का। अब सपोज कीजिए एक और प्रॉब्लम आ आप गया कि आपको फिफ्टीन पिक्सल का पैडिंग चाहिए, वो भी चारों साइड से, तो क्या करेंगे, यहाँ तो फिफ्टीन पिक्सल का कोई ऑप्शन ही नहीं दिया गया। अगर मैं यहाँ पे फिफ्टीन सर्च करूँ, सपोज के लिए कंट्रोल एफ दबाया और मैं फिफ्टीन लिखूँ, तो यहाँ पे कोई वैल्यू दिया गया है फिफ्टीन पिक्सल का, देखता हूँ कोई फिफ्टीन पिक्सल का कोई वैल्यू यहाँ पे नहीं दिया गया, जो भी है सिक्सटीन का है या फिर ट्वेंटी का है, इस सेवनटीन फिफ्टीन इन सब का नहीं है। तो उस सिचुएशन में आप क्या करोगे उसके मैं भी आपके पास बताता हूँ, ओके। जैसे सपोज कीजिए मैं इसे सिक्सटीन पिक्सल का आप डालना चाहता हूँ, तो इसे यहाँ से रिमूव करो टू को, पैडिंग के बाद फिर से हम यहाँ पे क्या डालेंगे, ब्रैकेट डालेंगे और यहाँ पे लिखूंगा मैं जैसे सपोज कीजिए फिफ्टीन पिक्सल है, ओके। तो यहाँ पे मैं फिफ्टीन पी एक्स डाला और इसे मैं सेव कर दिया, ओके। तो ये जो होगा पैडिंग होगा वो फिफ्टीन पिक्सल का आ जाएगा। इसी तरीके से सपोज कीजिए आपको वन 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 मतलब वन हंड्रेड इलेवन पिक्सल का सपोज कीजिए आपको पैडिंग चाहिए, तो आराम से जाओ यहाँ पे और ब्रैकेट के बाद वन वन डाल दो, ऑटोमेटिक उसे सेव करो, तो वन हंड्रेड इलेवन पिक्सल के आसपास का जो मेरा पैडिंग है वो चारों साइड से ऐड हो जाएगा। तो यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है, आप यहाँ पे पॉइंट में भी ऐड कर सकते हैं पिक्सल को, अगर आपके आपके थीम के अकॉर्डिंग अगर कुछ पॉइंट में आ रहा है, सपोज कि one twenty one point one pixel आ रहा है, तो वो भी आप आराम से इस स्क्वायर ब्रैकेट नोटेशन की हेल्प से ऑन कर सकते हो, ओके। ये चीज़ें स्क्वायर ब्रैकेट नोटेशन जो हर जगह काम आएगा, चाहे सपोज कीजिए आपको टेक्स्ट साइज में चाहिए या फिर फॉन्ट में चाहिए या फिर कलर में चाहिए, हर जगह आप इसको ऐड कर सकते हो, ओके। अब सपोज कीजिए आपको टेक्स्ट साइज को चेंज करना है, जैसे सपोज कीजिए ये साइज आपको पसंद नहीं आया, इस साइज को थोड़ा और बड़ा करना चाहते हैं, ओके। तो इसके लिए आपको यहाँ पे डॉक्यूमेंटेशन में एक बार और मैं दिखाता हूँ कि कहीं टेक्स्ट मिलेगा आपको। यहाँ पे देखो टाइपोग्राफी की एक अलग ही सेक्शन है, इसमें यहाँ पे फॉन्ट साइज पे अगर आप क्लिक करोगे तो ऑटोमेटिकली सेम वही प्रोसीजर यहाँ पे भी फॉलो होगा। सपोज कि ये टेक्स्ट सिक्स एस एक्स एल हुआ, मतलब ओके, तो यहाँ पे आपको फॉन्ट साइज का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है, ओके। फॉन्ट साइज पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे ओपन हो जाएगा और टेक्स्ट में थोड़ा सा डिफरेंट तरीके से यहाँ पे काम करते हैं। जैसे सपोज ये टेक्स्ट एक्स एस लिखा हुआ है तो उसका मतलब यहाँ पे हो जाएगा जो फॉन्ट साइज होगा वो ट्वेल्व पिक्सल का और लाइन हाइट जो यहाँ पे आपका वो सिक्सटीन पिक्सल का होगा। उसी तरीके से सपोज कीजिए मैं यहाँ पे एक्सप्लेन करूँ और अगर आप देखो टेक्स्ट नाइन एक्स एल लिखा हुआ है यहाँ पे, तो इसका देख लो 128 पिक्सल का आपका फॉन्ट साइज होगा और लाइन हाइट जो होगा वो वन होगा। ओके, यहाँ पे फिक्स किया गया है, देखो यहाँ पे अगर टेक्स्ट थ्री एक्स लिखा हुआ है यहाँ पे तो आपका फॉन्ट साइज हो गया one point eight R E M या फिर थर्टी पिक्सल के आसपास हो गया और लाइन हाइट भी होगा आपका थर्टी सिक्स पिक्सल के आसपास आ गया। ओके, तो ये आप आराम से यहाँ पे देख सकते हैं किस तरीके से फॉन्ट साइज का सेट होता है। ओके, इसमें भी आप स्क्वायर ब्रैकेट नोटेशन का आप यूज़ कर सकते हैं। ये जो मैं लिखा हूँ ये कोड वगैरह, ये मेरा स्क्वायर ब्रैकेट नोटेशन के अंदर में आया था, ठीक है। जैसे सपोज कि इसके टेक्स्ट साइज को आपको चेंज करना है, ठीक है, तो सपोज कीजिए मुझे इसका जो टेक्स्ट है उसको मुझे वन हंड्रेड पिक्सल का करना है, देखता हूँ कितना बड़ा होता है। ओके, तो टेक्स्ट डैश और यहाँ पे मैं ब्रैकेट डालूंगा और one hundred P X. Okay, अगर अब मैं इसे सेव करूँ तो आप देखना ऑटोमेटिकली इसका जो फॉन्ट साइज है वो चेंज हो जाएगा। ओके, इसे मैं यहाँ पे सेव किया, अब देखो फॉन्ट साइज यहाँ पे काफ़ी बड़ा हो गया, तो सौ पिक्सल के आसपास ऑटोमेटिकली ऐड हो गया। अगर आपको सौ पिक्सल नहीं डालना है तो जो डाला गया है पहले से ही टाइपोग्राफी सेक्शन के अंदर में, तो इसे आप यूज़ कर सकते हैं। ओके, और उसी तरीके से सब हर एक चीज़ के अंदर में आपको डाला गया, जैसे सपोज कि फॉन्ट स्टाइल हो गया तो फॉन्ट स्टाइल में पहले से डाला गया है। और देखो कोई भी चीज़ को, कोई भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज हो गया या फिर कोई फ्रेमवर्क पर है, तो सबसे पहले उसको डॉक्यूमेंटेशन की पढ़ने की कोशिश करो, उसमें बहुत सारा चीज़ आपको ऑटोमेटिकली क्लियर हो जाएगा। ओके, जैसे सपोज ये टेक्स्ट अलाइन हो गया, टेक्स्ट लाइन में काफ़ी सारा पहले से ही डाला गया है, इसको आप यूज़ कर सकते हैं। ओके, और सपोज कि ये टेक्स्ट कलर हो गया तो यहाँ आप ऐड कर सकते हैं, और काफ़ी सारा चीज़ तो आपको बता दिया, बॉर्डर रेडियस और बॉर्डर विड्थ हो गया, इसी तरीके से कर सकते हैं। ओके, तो मैं बटन क्रिएट करके आप दिखाया। और कुछ और टर्म होता है, जैसे सपोज कि ये तो नॉर्मल मेरा मैं आपको बता दिया, अब इसके बाद मैं आपको बताने वाला हूँ। अगर आप डेप्थ में चाहते हैं कि पूरा प्रॉपर एक्सप्लेन करो एक टॉपिक को एक वीडियो के अंदर में, तो आप यूट्यूब के ऊपर में जा सकते हो, मेरा चैनल है उसको आप ये अगर आप पर्टिकुलर टॉपिक का एकदम डेप्थ में एनालिसिस चाहते हो किस तरीके से काम कर रहा है, उसके पीछे का रीजन भी अगर आप जानना चाहो तो मैं पूरा प्लेलिस्ट बना चुका हूँ Tailwind CSS का। तो अगर आप प्लेलिस्ट में जाओगे, प्लेलिस्ट वाले सेक्शन में, तो आपको वहाँ पे Tailwind CSS का, अगर आप प्लेलिस्ट वाले सेक्शन में जाओगे तो ऑटोमेटिकली पूरा का पूरा आपको यहाँ पे मिल जाएगा, ठीक है। जैसे सपोज कि इंट्रोडक्शन से लेकर के कैसे हम इसे इंस्टॉल करेंगे Tailwind CLI की हेल्प से, और उसका टाइपोग्राफी के अंदर में कितने सारे कमांड होता है, ओके। उसके बाद हाइट विड्थ हो गया, मार्जिन पैडिंग, उसके बाद रिस्पॉन्सिव कार्ड को हम कैसे डिजाइन कर सकते हैं, उसके बाद हम एक्सप्रेस, EJS इन सब में कैसे यूज़ कर सकते हैं एक्सप्रेस रिएक्ट जैसे फ्रेमवर्क के साथ, उसके बाद हम पोस्ट CSS के साथ हम कैसे यूज़ कर सकते हैं, स्क्वायर ब्रैकेट नोटेशन क्या होता है, और Tailwind CSS को प्रोजेक्ट को हम कैसे डिप्लॉय कर सकते हैं, उसके बाद यहाँ पे utilities with apply layer directive को कैसे हम यूज़ करने वाले हैं, और लास्ट में आपको Tailwind कॉन्फिग के फाइल को हम कैसे एडिट कर सकते हैं। ओके, तो अगर आप डेप्थ में चाहते हो तो आराम से इस प्लेलिस्ट को फॉलो कर सकते हैं। बाद बाकी तो इस Tailwind Crash course में आपको चीज़ें बहुत सारा चीज़ हम बताई दूंगा। ओके ओके तो अभी तक हमने एक यहाँ पे कार्ड को क्रिएट कर लिया और इसके अंदर में हमने देखा कि कैसे हम कार्ड को क्रिएट करते हैं, कैसे आप प्ले CDN का यूज़ करके हम अपने डेवलपमेंट सर्वर को क्रिएट कर सकते हैं। अभी मैं आपको बताऊंगा कि ये डेवलपमेंट सर्वर हम प्रोडक्शन में नहीं ले जा सकते हैं। Tailwind हमें एक वार्निंग देता है कि आप प्ले CDN का यूज़ केवल और केवल डेवलपमेंट पर्पज़ के लिए कर सकते हैं। इन द सेंस कि आप जब आप प्रोजेक्ट को क्रिएट करो तभी केवल आप प्ले सीडीएन का यूज़ करना, कोई भी प्रोडक्शन मत करना। प्रोडक्शन का मतलब आप उस साइट को सपोज कीजिए आप अपने कंप्यूटर से लेकर किसी सर्वर पर डिप्लॉय कर रहे हैं, अपने यूजर को दे रहे हैं, उस सिचुएशन में आप प्ले सीडीएन का यूज मत करना। और इसलिए मत मत करना कि मैं आपको बताता हूँ एक रीजन। अगर आपको यहाँ पे देखो, मैं यहाँ पे गेट स्टार्टर पे क्लिक करता हूँ, अगर आप यहाँ प्ले सीडीएन पे देखो तो यहाँ कोई भी वर्जन स्पेसिफाइड नहीं है। मे बी अभी सपोज कीजिए यहाँ पे थ्री पॉइंट टू पॉइंट फोर चल रहा है, आ, कल आ जाए अचानक से थ्री पॉइंट थ्री पॉइंट टू आ जाए, maybe I don't know, कुछ भी हो सकता है, चेंज हो सकता है। यहाँ कोई भी वर्जन स्पेसिफाइड नहीं है कि यहाँ पे ये वर्जन चलना चाहिए। इसके अंदर सपोज कीजिए कुछ कोड वगैरह अगर चेंज होता है, एज ए एग्जाम्पल के लिए आप, अगर आप बहुत लोग बोलेंगे कि इस तरीके से मैं प्ले सी डी एन तो यूज मैं बूटस्ट्रैप में भी कर लेता हूँ, लेकिन वहाँ तो कोई प्रॉब्लम नहीं आता। हाँ, तो बूटस्ट्रैप का सी डी एन बनाया ही इसलिए गया है कि आप उसको यूज कर सकते हैं, लेकिन प्ले जो टेलविंड का सी डी एन है ना, वो इस तरीके से डेवलप नहीं किया गया है तो आप इसे प्रोडक्शन में यूज़ कर सकते हो। मे बी आएगा नहीं प्रॉब्लम, लेकिन आ सकता है। तो क्यों ही अपने कोड को ख़राब करना, अपने यूजर एक्सपीरियंस को ख़राब करना। मैं आपका रीजन भी दिखाता हूँ। अगर मैं बूटस्ट्रैप के सी डी एन पे चलूँ, यहाँ मैं बूटस्ट्रैप का वर्जन पे गया, जैसे सपोज कीजिए इसके लेटेस्ट वर्जन चलता हूँ, ओके, मैं लेटेस्ट वर्जन पे आ गया यहाँ पे। अब अगर सपोज कीजिए मैं डॉक्यूमेंटेशन पे क्लिक करता हूँ तो आपको थोड़ा सा नीचे ले जाऊँगा। अगर इसका जो सी डी एन लिंक अगर आप देखो तो यहाँ देखो ये एकदम सही तरीके से यहाँ पे वर्जन स्पेसिफाइड है। अगर सपोज जो भी वर्जन मैं यहाँ से कॉपी करूँगा उसका यहाँ पे at the rate five point three point zero alpha one जो भी इसका वर्जन है वो यहाँ पे स्पेसिफाइड है। सपोज कीजिए उसी तरीके से अगर सपोज कीजिए मैं यहाँ पे फोर पॉइंट सिक्स वाले वर्जन में जंप करना चाहता हूँ तो अगर यहाँ पे देखो तो सी एस एस में लिंक होगा फोर पॉइंट सिक्स पॉइंट टू। सही तरीके से यहाँ पे एकदम बूटस्ट्रैप का जो सी डी एन है वो बनाया गया है सी डी एन यूज़ करने के लिए, लेकिन टेलविंड सी का जो सी डी एन बनाया गया है वो केवल और केवल डेवलपमेंट पर्पस के लिए बनाया गया है, जो कि लेटेस्ट वर्जन को ही सपोर्ट करेगा। और अगर कुछ नया लेटेस्ट वर्जन में चेंजेस आता है तो आपका पूरा का पूरा कोड जो है वो क्रैश कर जाएगा, ओके। तो ये चीज़ आपको थोड़ा ध्यान रखना पड़ेगा। और ये अगर आप देखो इस पर राइट क्लिक करके अगर आप इंस्पेक्ट पे जाओ और यहाँ कंसोल में जाओ, ये मैं जा रहा हूँ जो टेलविंड से डेवलप किया हुआ साइट है उसके ऊपर में, तो यहाँ आपको दिखा देगा कि should not be use in production. ये पहले से ही मना कर रहा है कि टेलविंड जो टेलविंड का जो प्ले सी डी एन है उसे आप प्रोडक्शन में यूज मत करो। फिर हम इसके नेक्स्ट ऑप्शन क्या कर सकते हैं, तो साइट के ऊपर में एक और दो तरीके से हम टेलविंड को इंस्टॉल कर सकते हैं, ओके। एक तो यहाँ पे टेलविंड सी एल आई का ऑप्शन दिया गया है और दूसरा यहाँ पे पोस्ट सी एस एस का ऑप्शन दिया गया है और अलग अलग फ्रेमवर्क के साथ भी दिया गया है किस तरीके से आप अलग अलग फ्रेमवर्क में टेलविंड को इंजेक्ट कर सकते हैं। जैसे सपोज कि नेक्स्ट जे एस में कैसे इंजेक्ट कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं है, बहुत ही ईजी है। मैं आपको एक बताऊंगा ना टेलविंड सी एस एस या फिर वैसे दोनों में आपको इंस्टॉल करना बता दूंगा और एक फ्रेमवर्क के साथ बता दूंगा कि कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं आए। और एक तरीका ऐसा बताऊंगा जो हर जगह एप्लीकेबल होगा, किसी भी आप फ्रेमवर्क या फिर लाइब्रेरी के साथ बहुत आसानी से उसे इंटीग्रेट कर सकते हो, ओके। तो मैं चाहता हूँ सबसे पहले अभी मैं आपको टेलविंड सी एस एस इंस्टॉल करता हूँ। और टेलविंड सी एस एस इंस्टॉल करने से पहले आपको मैं दो चीज़ बताना चाहूँगा। एक तो आप अपने सिस्टम में नोड इंस्टॉल करना, नोड कंपलसरी है, कुछ भी नहीं करना है, नोड को इंस्टॉल करके छोड़ देना है, ठीक है। अगर सपोज कि मैं अपने सिस्टम की बात करूँ तो यहाँ मैं कमांड प्रॉम्प्ट ओपन करूँ या पावर सेल, चलो मैं पावर सेल ही ओपन कर लेता हूँ, बहुत हो गया कमांड प्रॉम्प्ट।
ओके, यहाँ मैं अपने पावर सेल को विंडोज़ पावर सेल कर सकते हो आप, कमांड प्रॉम्प्ट ओपन करो या फिर हाइपर करो, कुछ भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, सब बिल्कुल सेम ही मुझे लगता है। हाँ, थोड़ा सा <laughs> यूआई का डिफरेंस आता है थोड़ा थोड़ा। ओके, तो अगर आप सपोज कि आप अपने सिस्टम में नोड इंस्टॉल है या नहीं है वो चेक करने के लिए यहाँ पर लिखना नोड और डैश भी लिखोगे तो ऑटोमेटिकली यहाँ पे जो भी वर्जन होगा, जैसे सपोज कीजिए मेरा लेटेस्ट वर्जन, जैसे लॉन्ग टर्म सपोर्ट LTS का मतलब मैं कोई करंट वर्जन नहीं अपलोड यहाँ पे किया हूँ, यहाँ पे देख लो आप मेरा नोड इंस्टॉल है। अब सपोज कीजिए मैं चेक करना चाहता हूँ NPM, जो कि नोड पैकेज मैनेजर को इंस्टॉल करेगा मेरे सिस्टम में। ओके, तो अगर यहाँ देखो तो NPM का वर्जन भी मुझे यहाँ पे दिख जाएगा। ओके ओके, तो यहाँ मुझे NPM का भी वर्जन दिख गया और नोड का भी वर्जन दिख गया। ओके, इसका मतलब मेरे सिस्टम में इंस्टॉल है। अगर आपके सिस्टम में नहीं है तो आप यहाँ से डाउनलोड कर लेना और क्लिक क्लिक नॉर्मल क्लिक करके इंस्टॉल करना, कोई ज़्यादा यहाँ पे रॉकेट साइंस नहीं है। ओके, ये हो गया। उसके बाद दूसरा स्टेप हम क्या करेंगे, कोई भी एक फोल्डर क्रिएट करूँगा, जैसे सपोज कीजिए मैं यहीं पे एक फोल्डर क्रिएट करता हूँ। ओके, और यहाँ न्यू एक फोल्डर, इसका नाम रख लेता हूँ Tailwind CLI। Okay, कोई दिक्कत नहीं, आप अपने हिसाब से कुछ भी रख सकते हैं, आप टेलविंड कुछ भी रख सकते हैं, XYZ जो भी नाम रखने का मन करें वो आप रख लेना। इसे यहाँ पे मैं राइट क्लिक करता हूँ और सपोज कीजिए मुझे पावर सेल को ओपन करना है इसके साथ, ठीक है, या फिर अगर आप नहीं करना चाहते, ज़्यादा मेहनत नहीं करना चाहते, आप उस पाथ में जंप नहीं करना चाहते, तो यहाँ पर नॉर्मल जाकर आप CMD लिख दो। ओके, उसके पाथ में जाकर आप CMD लिखोगे ऑटोमेटिकली इसी URL के साथ आपको, सॉरी इसी पाथ के साथ आपका जो कमांड प्रॉम्प्ट है ये ओपन हो जाएगा। ओके, अब हम क्या करने वाले हैं, यहाँ पे Tailwind CSS को इंस्टॉल करने वाले। ओके, तो मैं क्या करता हूँ, सबसे पहले इस कमांड को यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ आता हूँ, और इससे पहले एक कमांड यहाँ पे मैं रन करना चाहूँगा npm init, ठीक है, डैश वाई। आप आराम से एक पैकेज डॉट जेसन यहाँ पे क्रिएट हो जाएगा। अगर आप देखो यहाँ पे तो यहाँ एक package dot JSON file create हो जाएगा। ये देखो पैकेज डॉट जेसन क्रिएट हो गया यहाँ पे। अब सपोज कीजिए इसके अंदर मैं जितना भी चीज़ मैं इंस्टॉल करूँगा, अगर मैं यहाँ पे राइट क्लिक करूँ और ओपन विथ कोड करूँ तो ये दिख जाएगा कि इसके अंदर में क्या क्या डिपेंडेंसी है, प्रोजेक्ट का नाम क्या है, ऑथर कौन है। यहाँ पर अगर अपने मन से ऐड करना चाहे तो कर सकते हो। ओके, मेन फाइल क्या होगा, इंडेक्स डॉट जी एस होगा, डिस्क्रिप्शन अगर कुछ ऐड करना चाहते हैं, वर्जन कौन सा है, नेम हो गया, टेस्ट स्क्रिप्ट हो गया, काफ़ी सारी चीज़ यहाँ पे ये आपके प्रोजेक्ट के लिए मेन इन्फॉर्मेशन लेकर रखेगा कि ये कौन से वर्जन में बनाया गया है, इसके अंदर में क्या क्या डिपेंडेंसी है, ये सारा सारा चीज़ ये काम करता है। पैकेट डॉट जेसन का काम होता है स्टोर कर रखना। ओके, अब हम क्या करने वाले हैं यहाँ पे, हम अपने Tailwind CSS को इंस्टॉल करने वाले। ओके, तो Tailwind CSS install करने का मेरे पास एक ही तरीका है जो है यहाँ पे npm, ठीक है। इसके अलावा मुझे नहीं दूसरा पता, अगर आपको पता है तो नीचे कमेंट कर सकते हैं। मुझे यहाँ दिख रहा है npm ही दिख रहा है, इसे मैं कॉपी करूँगा और मैं कुछ ऐसा तूफानी चीज़ एक्स्ट्रा नहीं बताना चाहता हूँ इसके साइट के अलग जा करके कि बाद में जाकर कोई प्रॉब्लम हो रही है। जो डॉक्यूमेंटेशन बता रहे हैं हम वही करेंगे, कुछ भी यहाँ पे हम इसे छेड़छाड़ नहीं करने वाले हैं अपने हिसाब से। ओके, मैं गया अपने हिसाब से यहाँ पे और सेम इसी पाथ के साथ मेरा यहाँ पे कमांड प्रॉम्प्ट भी ओपन। ओके, मैं यहाँ पे राइट क्लिक करता हूँ, किसी भी टर्मिनल में पेस्ट करने के लिए आप राइट क्लिक का उपयोग करें। ओके, राइट क्लिक करेंगे तो ऑटोमेटिकली यहाँ पे पेस्ट हो जाएगा। अब यहाँ पे Tailwind CSS आपको दिखने जाएगा, एक फोल्डर क्रिएट होते हुए।
यहाँ मेरा Tailwind CSS install हो रहा है, मेरा यहाँ पे Tailwind CSS install हो गया। दूसरा कमांड यहाँ पे है npx tailwind css init का कमांड। ओके, ये मेरे लिए Tailwind कॉन्फ़िग का यहाँ पे एक फाइल जनरेट करके देगा। ओके, ये देखो Tailwind कॉन्फ़िग मेरे लिए जनरेट कर दिया इसने। अब मेरा सेकंड स्टेप क्या बता रहा है, Tailwind कॉन्फ़िग के अंदर में इसे मैं कॉपी करके पेस्ट कर दूंगा। आपको मैं समझाऊंगा कि ये क्या लिखा हुआ है, star double star H T M L G S S, ये क्या है, इसके बारे में मैं आपको आराम से एक्सप्लेन करूँ। ओके, पहले नॉर्मल जो ये प्रोसीजर बता रहा है वो प्रोसीजर को हम यहाँ पे फॉलो कर लेते हैं। ओके, ये बहुत आसानी है, अभी मैं आपको बता रहा हूँ इसलिए थोड़ा टाइम ज़्यादा टाइम लगेगा, लेकिन आप इसे आराम से एक मिनट के अंदर में इसे इंस्टॉल कर सकते हैं और सारा का सारा कोड एक बहुत मतलब कुछ ही मिली सेकंड के अंदर हम जनरेट कर सकते हैं। ओके, अब मैं जाऊँगा Tailwind CSS के अंदर में इसे कंट्रोल ए और इसके अंदर मैं इसे पेस्ट कर दिया। ओके, इसे सेव किया। अब मुझे थर्ड स्टेप मुझे बता रहा है कि एक फोल्डर क्रिएट करो, कोई भी फोल्डर क्रिएट कर सकते हैं अपने हिसाब से नाम से, लेकिन आपको ये तीनों चीज़ यहाँ पे पेस्ट करना पड़ेगा। ठीक है, जनरली ये बता रहा है आप एस आर सी क्रिएट करो, एस आर सी के अंदर में input dot C S S create करो, क्योंकि यहाँ पे देखो एस डॉट के बाद एस आर सी इसी चीज़ को डिटेक्ट कर गया, base component and utilities. Tailwind जो है तीन लेयर में अपने कंपोनेंट को डिवाइड कर रखता है कि ये बेस लेयर हो गया, ये कंपोनेंट हो गया, ये ये यूटिलिटीज हो गया। ओके, तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ गया आराम से और यहाँ पे एक नया फाइल ही क्रिएट कर लेता हूँ। ओके, जो डॉक्यूमेंटेशन बता रहा है उसी हिसाब से मैं काम करता हूँ। तो एस आर सी क्रिएट कर लिया, एस आर सी के मैं राइट क्लिक करके इसके अंदर मैं इनपुट डॉट सी एस एस एक फाइल क्रिएट कर लेता हूँ। Okay, input dot C S S आप भी साथ साथ क्रिएट करते जाओ, बहुत आसान है, कोई मुश्किल नहीं है, आराम से। ठीक है, इन तीनों कमांड को यहाँ पे मैं पेस्ट कर दिया, बेस कंपोनेंट एंड यूटिलिटीज, ये तीनों हो गया मेरा यहाँ पे पेस्ट। उसके जस्ट नीचे बता रहा है कि आप, उसके जस्ट नीचे आपको बता रहा है एक टर्मिनल में आपको एक कमांड को रन करने के लिए, और सोर्स के अंदर में एक इनपुट फाइल है जहाँ पे मेरा ये कमांड रहेगा। ओके, तो मैं इसे रहने देता हूँ, मेरे पास पहले से ही हमने एक यहाँ पे क्रिएट कर रखा हूँ index dot H T M L, इसे मैं यहाँ से कॉपी किया और एक तो मैं अब यहाँ पे होम पेज नॉर्मल जो मेरा रूट डायरेक्टरी है यहाँ पे पेस्ट कर दिया, और एक फाइल में यहाँ पे जो एस आर सी है उसके अंदर मैं यहाँ पे मैं पेस्ट कर देता हूँ। ओके, अब अगर सपोज कीजिए मैं यहाँ से ओपन करूँ इस फाइल को, अब गया मैं यहाँ पे दो चीज़, हाँ दो चीज़, दो एक्सटेंशन आप इंस्टॉल करना है अपने सिस्टम के अंदर में। एक तो आपको यहाँ पे लाइव सर्वर इंस्टॉल कर लेना है, आप आराम से जाना यहाँ पे सर्च करना लाइव सर्वर, यहाँ पे एक्सटेंशन पे क्लिक करना, सॉरी एक्सटेंशन पे क्लिक करके यहाँ पे आप सर्च कर लेना लाइव सर्वर। ओके, आपको जो सबसे पहला मिलेगा लाइव सर्वर, इसे आप यहाँ से इंस्टॉल कर लेना। ओके, ये तो पहला स्टेप हो गया। और दूसरा स्टेप आपको मैं बताता हूँ, एक Tailwind का, Tailwind CSS का एक एक्सटेंशन होता है, उसे आप इंस्टॉल कर सकते हो। ओके, अगर सपोज कीजिए मैं लिखूँ यहाँ पे Tailwind, okay, Tailwind C S S intelligence करके एक है, इसे भी आप आराम से इसे इंस्टॉल कर लेना। ओके, ये आपको Tailwind CSS के कमांड लिखने में आपको हेल्प करेगा। अभी मैं आपको दिखाऊंगा किस तरीके से ये हेल्प करेगा। ओके, ये दो मेरा यहाँ पे क्रिएट हो गया। एक तो मेरा यहाँ पे सीडीएन लगा हुआ है, अगर मैं सपोज कीजिए इसे राइट क्लिक करके अभी ओपन करके देखूँ तो ये जो पेज है कुछ इस तरीके के यहाँ पे दिख रहा है। ओके, अगर सपोज कि लाइव सर्वर का जो यूआरएल है वो किस तरीके से दिखता है वो मैं आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ मेरा लाइव सर्वर भी ओपन हो चुका है। लाइव सर्वर में कुछ ये इस तरीके के आपको अभी दिख रहा है। ओके, अब सपोज कीजिए मैं चाहता हूँ कि मेरा दोनों जो पेज है उसके अंदर मैं अलग अलग तरीके से मैं CSS का कोड यहाँ पे जनरेट करना चाहता हूँ और Tailwind CSS की हेल्प से। ओके, अब ये एक तो मेरा फाइल है index dot H T M L के अंदर में और यहाँ पे एक दूसरा एच, ठीक है। अब इसके जस्ट नीचे सपोज कीजिए मुझे कुछ बटन क्रिएट करना है। अभी मैंने एक यहाँ पे एक्सटेंशन इंस्टॉल किया Tailwind C S S intelligence करके। अब अगर सपोज कीजिए मैं यहाँ गया, कहाँ गया मेरा फाइल, एस आर सी के अंदर मैं गया और इसके जस्ट नीचे एक मैं बटन क्रिएट करना चाहता हूँ, ओके। तो सपोज कीजिए मैं लिखूँ यहाँ पे बटन लिखा, ओके, और बटन का नाम रख देता हूँ सबमिट, ओके। अब सपोज कीजिए इसके अंदर में मैं एक क्लास लगाया। अब इस क्लास में जैसे सपोज कीजिए मैं यहाँ पर लूँगा बीजी, तो ऑटोमेटिकली डिटेक्ट करके मुझे बताने लगेगा कि अच्छा बीजी से रिलेटेड इतना मेरे पास कमांड है, ओके। जैसे सपोज कीजिए मैं बीजी लिखा, अब यहाँ पे कॉमा लगाया, तो यहाँ पे देखो जितना भी टेलविंड के अंदर में कमांड होगा सारा मुझे यहाँ पे देखने। जैसे सपोज कीजिए जो भी मैं बैकग्राउंड चूज करना चाहता हूँ वो आराम से यहाँ पे चूज कर सकता हूँ, पूरा पूरा बैकग्राउंड यहाँ पे आ गया, ओके। ग्रेडियंट भी आ चुका है यहाँ पे, तो ये मैं बैकग्राउंड के साथ चूज करता हूँ। उसके बाद सपोज कीजिए मैं यहाँ पे टेक्स्ट जो है वो सेंटर में रखना चाहूँगा, या फिर कुछ और भी अगर आप ऐड करना चाहते हैं, जैसे सपोज कि हॉवर इफेक्ट ऐड करना चाहते हो तो ये हॉवर हो गया। हॉवर में कौन से कलर आना चाहिए, जैसे सपोज कीजिए मैं यहाँ पे हॉवर में बैकग्राउंड कलर जो है वो रखना चाहूँगा स्लेट 400। तो इस तरीके से आपको बस एच लिखना है, जैसे बी जी बैकग्राउंड बी लिखोगे तो ऑटोमेटिकली आपको सजेस्ट करने लगेगा। तो इसलिए मैं वो ये जो Tailwind CSS का इंटेलिजेंस कमांड है इसलिए मैं आपको इंस्टॉल करवाया था, ओके। तो ये तो आपका समझ में आ गया अच्छी तरीके से। अगर सपोज कीजिए मैं इसे यहाँ पे सेव किया, ओके। अब दो चीज़ और मुझे यहाँ पे बच चुका है। एक तो मेरा सबसे पहले ये जो N P X Tailwind I S R C और उसके बाद जो भी मेरा आउटपुट फाइल है, ओके, तो मैं इसे यहाँ से कॉपी करूँगा, ओके। दो ऑप्शन है आपके पास, या तो आप कंट्रोल एंड टिल्ड बटन को प्रेस करोगे तो विजुअल स्टूडियो कोड के अंदर में भी आपका कमांड लाइन ओपन हो जाएगा, या फिर आपके पास जो पहले से ही कमांड है यहाँ पे इसका भी यूज़ कर सकते हो, ओके। तो मैं यहाँ पे विजुअल स्टूडियो कोड का ही जो दिया गया टर्मिनल उसे मैं यूज़ करता हूँ, ओके। अब इन सब कोड के लिए मैं एक C S S file generate करूँगा, ठीक है। अब मैं यहाँ पे राइट क्लिक करता हूँ, ओके। एक चीज़ आपका ध्यान रखना पड़ेगा, input dot C S S जो है ना, input dot C S S नाम कुछ भी रख सकते हो, इनपुट की जगह पे आप एक्स रख सकते हो, वाई रख सकते हो, जेड रख सकते हो, या फिर हिमांशु, जो भी आपका नाम है वो रख सकते हो, ओके। इनपुट जो पहला आपका एस आर सी पहला जो फाइल होगा उसके अंदर में जो भी बेस कंपोनेंट एंड यूटिलिटीज है ये कंपलसरी होना चाहिए। उसके बाद ये दूसरा जो फाइल है ये आउटपुट आपके लिए जनरेट करेगा, जितना भी सपोज कीजिए पहले ये डिटेक्ट करेगा कि इसके अंदर में कौन कौन सा क्लास यूज किया गया, ठीक है, और उस क्लास के रिलेटेड जितना भी टेलविंड के अंदर में कमांड होगा, जो सी एस एस कोड होगा वो जनरेट कर देगा, जिससे कि आप ऑफलाइन में भी बिना, जैसे सपोज कीजिए प्ले सीडीएन आप कब यूज़ करो, जब आपके पास इंटरनेट हो तभी आप प्ले सीडीएन यूज़ कर सकते हैं, लेकिन अगर आप ऑफलाइन में यूज़ करना चाहते हो तो, तो उस सिचुएशन में आपके लिए ये टेलविंड इंस्टॉल कर लो अपने सिस्टम के अंदर में और वहाँ पे normal C S S code generate कर लो। फिर आप नॉर्मल H T M L file और सी एस एस फाइल अपने किसी भी फ्रेंड को सेंड कर सकते हैं और वो भी आराम से आप, या फिर किसी अलग फोल्डर में ऑफलाइन होने के बाद भी आप देख सकते हैं, ओके। अब यहाँ पे मैं एंटर दबाता हूँ तो देखता हूँ मुझे एक एरर हो, मे बी एरर आया या नहीं आया, मैं देखता हूँ अभी, ओके।
शायद हो सकता है बोलेगा नो यूटिलिटीज़ क्लासेस, इस टाइप का कोई एरर आया यहाँ पे, अभी कोई यूटिलिटीज़ क्लास का एरर नहीं आया यहाँ पे, क्योंकि एस आर सी के अंदर मेरे पहले से ही यहाँ पे एक फाइल यहाँ पे रखा हुआ है। ओके, अगर मैं देखूँ एस आर सी के अंदर में, अगर मैं जाऊँ टेलविंड कॉन्फिग के अंदर में गया, ठीक है, और यहाँ देखो एस आर सी के अंदर में रखा गया है फाइल। अब सपोज कीजिए ये जो मेरा index dot H T M L मेरा बाहर है और ये एस आर सी के अंदर मेरा एक फाइल है, तो अगर मैं सपोज कि इसमें कुछ, इसमें कुछ चेंज करना चाहता हूँ, ठीक है, जो मेरा बाहर फाइल है, मतलब रूट डायरेक्टरी के अंदर में जो फाइल है उसके अंदर मैं अगर कुछ ऐड करना चाहता हूँ अपने मन से, जैसे सपोज कीजिए मैं टेलविंड पे गया, यहाँ पे कंपोनेंट्स पे गया, ओके, और इसमें से कोई कंपोनेंट जैसे सपोज कीजिए मैं कॉपी कर लेता हूँ, ओके, जैसे ये इसका हीरो सेक्शन यहाँ से कॉपी करता हूँ, इसके लिए मैं यहाँ पे हीरो सेक्शन को कॉपी किया और इसके जस्ट नीचे जो मेरा मेन फाइल बाहर है, देखो आप ध्यान से देखो, रूट डायरेक्टरी के अंदर में एसआरसी के बाहर है और एक फाइल जो है एसआरसी के अंदर में, एसआरसी के लिए तो मेरे कोड जनरेट हो गया, यहाँ पे डीएसटी में जाकर के देखो तो एसआरसी के लिए आउटपुट जनरेट हो चुका है, लेकिन मेरे इस बाहर वाले फाइल के लिए जनरेट नहीं हुआ है। ओके, तो ये अभी आपको बताता हूँ ये कि इसके लिए कैसे जनरेट करेंगे, या फिर हो सकता है आपके पास दस बीस फोल्डर हो अलग अलग, किसी में होम पेज हो, किसी में आउटपुट पेज हो, किसी में यूजर के लिए जो लॉगिन पेज होता है, ये सब पेज हो, तो उन सब के लिए एक ही बार में कैसे आप अपने लिए C S S code generate कर सकते हैं, ये अभी मैं आपको बताता हूँ। ओके, तो मैं अगर यहाँ पे इसे पेस्ट कर दूँ, सेव किया, ओके, अब जितना भी मेरा सी एस एस जनरेट किया हुआ सी एस एस वो डिस्क के अंदर में यहाँ पर रखा गया। ओके, तो इसे मैं यहाँ से पहले कॉमेंट आउट कर देता हूँ। ओके, अब अगर जाके इसे राइट क्लिक करके ओपन विथ सर्वर में देखूँ, या फिर इस पेज को अगर मैं यहाँ पे इस मेन फाइल को मैं यहाँ पे ओपन करता हूँ, ओके, जो बाहर मेरा index dot H T M L रखा गया है, तो ये कुछ इस तरीके एकदम बिल्कुल ब्रेक ब्रेक दिख रहा है, लेकिन यहाँ मुझे इसके लिए कोड चाहिए यहाँ पे, तो इसके लिए मैं क्या करूँगा, यहाँ पे बस एक कमांड आपको सिर्फ चेंज करना है यहाँ पे, ठीक है, और उसके बाद मैं इसे रिफ्रेश करूँ तो ऑटोमेटिकली मेरे लिए कोड वो जनरेट कर देगा। आप देखना ये जो मेरा यहाँ पे जो मेरे लिए कोड जनरेट करेगा ये ऑटोमेटिकली रिफ्रेश हो जाएगा, ये ऑटोमेटिकली मेरे लिए कोड डिटेक्ट करेगा और कोड मेरे लिए जनरेट कर देगा। ओके, तो मैं टेलविंड कॉन्फिग में जाऊंगा यहाँ पे और एसआरसी जो ये लिखा हुआ है डबल कोट को यहाँ पे एक कॉमा लगाऊंगा, फिर से मैं यहाँ पे डबल कोट लगाऊंगा और यहाँ पे मैं स्टार लगा दूंगा। ओके, यहाँ पे स्टार प्रेस किया। अब अगर सपोज ये मैं यहाँ पे सेव करूँगा तो देखो फिर से मेरे लिए कोड को जनरेट कर देगा। ओके, अब जाकर मैं इस पेज को रिफ्रेश करता हूँ तो ये देखो ये क्या प्रॉब्लम आ गया यहाँ पे, अच्छा सॉरी मैं यहाँ पे सी एस एस अटैच नहीं किया अभी, ठीक है, तो अभी मैं आपको सी एस एस अटैच करके दिखाता हूँ। ओके, तो यहाँ सबसे पहले मैं लिखूंगा लिंक सी एस एस। ओके, अभी सी एस एस का पाथ देना पड़ेगा क्योंकि जो मेरे लिए सी एस एस जनरेट हुआ है वो डी I S T के अंदर में आउटपुट नाम के फोल्डर के अंदर में है, तो यहाँ से मैं इसे रिमूव किया और dot slash D I S T और ये सी एस एस। ओके, अब अगर मैं इसे सेव करता हूँ, ठीक है, इसे मेरे लिए ये कोड जनरेट करेगा यहाँ पे, क्योंकि हर एक सेव करने के बाद ऑटोमेटिकली ये वॉच करते रहता है। ये अगर आप यहाँ पे देखो तो ये वॉच कर रहा है मेरे सारे एक्सटेंशन को, जहाँ जहाँ मैं कोड लिखूंगा और ये बता रखूँगा कि इन इन चीज़ों को आपको वॉच करना है। अभी आपको एक बार और इसे एक्सप्लेन करता हूँ, ये हो सकता है आपको समझ में नहीं आया, ठीक है।
अब इस पर रिफ्रेश करो तो देखो सही तरीके से बिल्कुल मेरा पेज जो अच्छे तरीके से यहाँ पे अरेंज होके आ गया, सारा सी एस एस का कोड मेरे लिए जनरेट हो गया। यहाँ मैंने कोई भी, इसे मैं यहाँ से कट करता हूँ, ओके। अगर आप देखो index dot H T M L में यहाँ कोई प्लेस सी डी एन नहीं है, प्लेस सी डी एन जो यहाँ पे मेरा कमेंट आउट है, केवल मैंने जो मेरे से आउटपुट बना रखा हूँ, एक आउटपुट फोल्डर बनाया है, यहाँ पे डी I S T के अंदर मैं एक आउटपुट डॉट सी एस एस नाम का एक फाइल बनाया जिसके अंदर मैं सारा का सारा सी एस एस कमांड मेरे लिए जनरेट कर दिया, वो भी एक ही कमांड में, ओके। अगर आप देखो तो सारा सी एस एस मेरे से जनरेट हो चुका है। अब मैं इसे ऑफलाइन भी यूज़ कर सकता हूँ, अपने फ्रेंड को भी सेंड कर सकता हूँ, कुछ भी कर सकता हूँ। बस मुझे यहाँ पे कोई भी टेलविंड से अब वो नाता खत्म हो चुका है, जो कि आ, हर अपडेट पे मुझे हर बार इंटरनेट कनेक्ट करके मुझे ये लेना पड़ेगा, ओके। तो ये आपने देख लिया। अब आपको सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है इसमें समझने वाला, यहाँ पे टेलविंड कॉन्फिग, ठीक है। अब सपोज कीजिए मैं आपको इसे यहाँ से कट करता हूँ, ओके। इसे मैं यहाँ से कट करके सेव किया, एक बच गया यहाँ पे, ओके। इसे मैं यहाँ पे सेव कर दिया। अब ध्यान दो एक चीज़ यहाँ पे कि सबको मैं यहाँ पे पहले मिनिमाइज कर दूँ, ओके। अगर सपोज कि इस रूट डायरेक्टरी में जितना भी फाइल होगा केवल उसके लिए आपको सी एस एस का कोड जनरेट करना हो तो यहाँ लिखना डबल कोट के बीच में आपको स्टार लगाओगे, ठीक है। लेकिन वही चीज़ अगर आपके सपोज कीजिए कोई फोल्डर के अंदर में काफ़ी सारा फोल्डर, जैसे सपोज कीजिए एस आर सी के अंदर में पचास फोल्डर होता, उस पचास फोल्डर के अंदर में और बहुत सारे फोल्डर होते, उसके अंदर में और सारे बहुत सारे फोल्डर होते, मे बी बहुत बड़ा प्रोजेक्ट के अंदर में होता है, काफ़ी अलग अलग फोल्डर होते हैं, उनके अंदर में काफ़ी सारा फाइल रहता है, तो उसे आप कैसे उन सब के लिए एक ही बार में आप कोड कैसे जनरेट कर सकते हैं, उसके लिए ये कमांड था। अगर आप यहाँ पे देखो तो उसके लिए आप यहाँ पे क्या लिखना, यहाँ पे ओके, तो यहाँ आप देखो डबल कोट के बीच में स्टार और लिख के यहाँ पे लिखा गया, ओके। तो इसे मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ अभी आप ला करके, ओके। जैसे सपोज कीजिए आपके पास एस एस आर सी के अंदर में काफ़ी सारा फाइल है, तो आप क्या करना है, यहाँ पे जाओ आराम से कॉमा लगाओ, यहाँ पे फिर से डबल कोट आपको लगाना है स्पेस देकर के, मैं या फिर नेक्स्ट लाइन में भी आप इसे लिख सकते हो, ओके। दो तीन लाइन नीचे कर दिया ताकि देखिए अच्छे तरीके से आपको, ठीक है। और कंट्रोल भी किया। अब आप देखो डॉट स्लैश मतलब होम पेज के जस्ट बाद जो एक सोर्स नाम का फोल्डर है, उस फोल्डर के अंदर में स्टार और डबल स्टार का मतलब होता है फोल्डर एंड सब फोल्डर, ठीक है। और डॉट के बाद जो ये लिखा हुआ है ये एक्सटेंशन को वॉच करेगा। जैसे सपोज कीजिए एस आर सी के अंदर में dot E J S, H T M L, E J X X, काफ़ी सारा अलग अलग एक्सटेंशन होगा आपके पास, तो सबको एक ही बार वॉच कर सकते हैं। जहाँ जहाँ भी टेलविंड का कमांड लिखा हुआ होगा वो उसके लिए ऑटोमेटिकली आपके लिए C S S code generate कर देगा। मेरे पास अभी यहाँ पे देखो तो केवल एच टी एम एल ही है, क्योंकि मैं एच टी एम एल ही डिजाइनिंग के लिए यूज़ किया हूँ। मे बी आपके पास हो सकता है जे एक्स एक्स हो या फिर अलग अलग एक्सटेंशन हो, ई जे एस हो गया, कोई भी एक्सटेंशन हो सकता है, उसके लिए भी आप यहाँ पे कोड को जनरेट कर सकते हो, ओके। जैसे सपोज कीजिए मैं यहाँ से इसे रिमूव करता हूँ क्योंकि मेरे पास अभी कोई भी जी एस नाम का एक्सटेंशन यहाँ पे नहीं है। इसी तरीके से सपोज कीजिए एक और फोल्डर होता, उसके लिए भी आपको कोड जनरेट करना है, तो आराम से क्या करना, फिर इसकी जस्ट नीचे आपको पहले यहाँ पे एक कॉमा लगाना है, उसके पहले यहाँ पे एक कॉमा लगाओ, नीचे आ जाओ क्योंकि सही तरीके से लिखने में आसानी होगा। फिर डबल कोट, जो भी फोल्डर है पहले डॉट स्लैश, क्योंकि अब होम पेज के बाद वाला फोल्डर है, ठीक है। उसके बाद जैसे सपोज कीजिए उसका नाम होता है D I S T, okay. उसके बाद यहाँ पे स्लैश, पहले डबल स्टार फोल्डर, उसके बाद सब फोल्डर, उसके बाद डॉट, डबल कोट के बीच, सॉरी करली ब्रैकेट के जस्ट बीच में जो जो एक्सटेंशन आपको वॉच करना है उस एक्सटेंशन का नाम, जैसे सपोज कीजिए एग्जांपल के लिए मैं आपको बता रहा हूँ, जैसे उसके अंदर में ई जी एस हो गया, उसके बाद या फिर जे एक्स एक्स हो गया, ये सब अगर एक्सटेंशन हो यहाँ पे, तो इस तरीके से आप इसे भी एडिट करके ऐड कर सकते हो। ओके, आपने देख लिया कैसे हम स्टार जो रहेगा वो केवल होम पेज जो कि आपका रूट डायरेक्टरी के अंदर में होगा उसे ही डिटेक्ट करेगा, और ये स्टार और डबल स्टार वाले जितने भी मैं यहाँ पे लगा रहा हूँ ये अलग अलग फोल्डर हो, हो सकता है अगर आप कुछ बड़ा प्रोजेक्ट क्रिएट करोगे ना तो आपको ये जरूरत पड़ेगा, लेकिन अगर आप नॉर्मल आप पूरा पूरा फाइल आप सिर्फ होम पेज में यहाँ पे मतलब रूट डायरेक्टरी के अंदर रखना चाहते हो तो आपको केवल यहाँ पे स्टार लगाना पड़ेगा। और अगर अलग अलग फोल्डर में आप अपने सेपरेट तरीके से प्रोजेक्ट को डिवाइड किया होगा तो आपको एस आर सी के बाद इस तरीके से आपको एक्सटेंशन, ये हमारा एक्सटेंशन हो गया। या फिर अगर नहीं समझ में आया तो आराम से यहाँ जाना, यहाँ से सीधे सीधे कॉपी कर लेना इसको, और अगर एक और कॉपी करना है तो यहाँ डबल कोट के बाद आपको यहाँ पे कॉमा लगाना लेना है और फिर से इसे कॉपी करके रख देना, ये फोल्डर का नाम रख देना, स्टार डबल स्टार रहने देना, यहाँ पे जो एस टी में लिखा हुआ है इसको चेंज करके जो भी आपका एक्सटेंशन है वो रख देना। ओके, तो मुझे उम्मीद है आपको टेलविंड सी एल आई कैसे यूज़ करता है ये आपको समझ में आ गया होगा। अब मुझे नहीं लगता आपको कोई भी दिक्कत आएगी, बस टेलविंड के अंदर में एक ही बहुत प्रॉब्लम होता है जो कि आपको यह स्टार डबल स्टार इसके अंदर में दिक्कत आता है। ओके, ये मैं आपको अच्छे तरीके से एक्सप्लेन कर दिया। आने वाले लेक्चर में मतलब इसके बाद जो कंटेंट मैं पब्लिश करूँगा उसके अंदर में थीम को कैसे हम एडिट कर सकते हैं, थीम वाले सेक्शन के अंदर में, और प्लगइन को कैसे एडिट कर सकते हैं इसके बारे में देखने वाले। ओके, अब हम इसके बाद इंस्टॉल करेंगे पोस्ट सी एस एस को। ओके, और पोस्ट सी एस एस इंस्टॉल करने के बाद हम थोड़े से एडवांस टॉपिक पे जाएंगे, जैसे कैसे यूटिलिटीज़ क्लासेस में अपना खुद का क्रिएट कर सकता हूँ, इन सब चीज़ों के बारे में जाऊँगा। और उसके बाद मैं आपको कोई भी एक फ्रेमवर्क इन सब, जैसे सपोज कीजिए यहाँ पे कौन सा बहुत पॉपुलर है इसके अंदर में रिएक्ट या फिर नेक्स्ट, इन सब में से कोई एक को यूज़ करके आपको दिखा दूंगा। Okay, hello and welcome back, welcome to the Tailwind CSS course. इस लेक्चर के अंदर में हम पोस्ट सी एस एस को यूज़ करके अपने वेबसाइट वेब पेज को क्रिएट करने वाले हैं। टेलविंड सी एस एस को इंस्टॉल करेंगे, फिर हम पोस्ट सी एस एस को यूज़ करने वाले हैं। बहुत लोगों को प्रॉब्लम आता है पोस्ट सी एस एस को यूज़ करने में, वो लोग ये जो पोस्ट सी एस एस के कॉन्फिग है इन सब चीज़ों को समझने में बहुत ज़्यादा उनको प्रॉब्लम आता है। ओके, मैं इन सब चीज़ों का आपको यूज़ करके दिखाऊंगा, रन डेव ये सब कैसे हम यूज़ कर सकते हैं, इन सब चीज़ों के बारे में आपको बताने वाला। ओके, तो सबसे पहले आप नॉर्मली इसे कॉपी कर लेना और जाना कोई भी फोल्डर के अंदर में आप जाओ आराम से, वहाँ पे आप कमांड प्रॉम्प्ट को ओपन कर लो। मैं हमेशा कमांड प्रॉम्प्ट प्रेफर करता हूँ क्योंकि ये विंडो के अंदर में हमेशा रहता है। अगर आप मैक वगैरह में हो तो टर्मिनल ओपन कर सकते हो। ओके, इसको सबसे पहला स्टेप जो आपको करना है N P M I N I T डाल के फ्लैग वाई यूज़ करना है। ओके, ऐसे करके एन पी एम इनिट और वाई यूज़ करना है, ऑटोमेटिकली आपका पैकेट डॉट जेसन यहाँ पे क्रिएट हो जाएगा। ये परफॉर्म आप तब करना जब आपके सिस्टम में नोड इंस्टॉल हो, तब करना ही, तभी आपका जो ये काम करेगा। ओके।
तो यहाँ पे मेरा पैकेट डॉट जेसन क्रिएट हो गया। मैं थोड़ा फ़ॉन्ट को थोड़ा बड़ा कर लिया एडिट करके, ठीक है, जिससे कि आपको अच्छे तरीके से देखने में दिक्कत नहीं होगा। उसको जो सेकंड स्टेप आपको कॉपी करना है, यहाँ से ये जो मैंने यहाँ पे पोस्ट सी एस एस कमांड को यहाँ से कॉपी किया था, इसमें राइट कॉर्नर पे आपको क्लिक करके कॉपी कर लेना है और यहाँ पे आपको राइट क्लिक करके पेस्ट कर देना। ओके, अगर आपको सही तरीके से कॉपी किया होगा तो ऑटोमेटिकली यहाँ जा करके राइट क्लिक करो, ऑटोमेटिकली ये पेस्ट हो जाएगा। और आप यहाँ पे देखो तो ये नोड मॉड्यूल का फोल्डर यहाँ पे बन के आ जाएगा ऑटोमेटिकली, देखना ये फटाफट इंस्टॉल हो जाएगा और नोड मॉड्यूल का फोल्डर यहाँ पे क्रिएट हो जाएगा। ओके, ये तो मेरा पोस्ट सी एस एस जो है वो Tailwind CSS का वो इंस्टॉल हो गया। ओके, यहाँ मेरा नोड मॉड्यूल का फोल्डर इंस्टॉल हो गया, मेरा पोस्ट सी एस एस इंस्टॉल हो चुका है। उसके बाद जो N P M Tailwind C S S init का कमांड है इसे हम रन करेंगे। ओके, आने के बाद इसे एंटर दबा देंगे, ऑटोमेटिकली एक फोल्डर और यहाँ पे मेरा सॉरी एक फाइल Tailwind कॉन्फिग के नाम से क्रिएट हो जाएगा। और एक बार जो ये मेरा N P X Tailwind C S S init है, इसके बाद हम Y sorry dash P use करेंगे, ऑटोमेटिकली पोस्ट सी एस एस के लिए भी एक मेरा फाइल यहाँ पे क्रिएट हो जाएगा। ओके, ये देखो पोस्ट सी एस एस के भी कॉल हो गया और इसमें ऑटोमेटिकली अगर आप देखो यहाँ पे तो जो जो चीज़ का रिक्वायरमेंट है ऑटोमेटिकली क्रिएट होके आ गया। ओके, तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, इसे राइट क्लिक करके यहाँ लिखूंगा, मैं यहाँ पे कोड एडिटर को ओपन कर लेता हूँ। ओके, ये इंस्टॉल हो चुका है। अब एकदम बहुत तेज़ी से हम यहाँ पे काम करने वाले। तो सेकंड स्टेप क्या है मेरा, ये हो गया post C S S automatically create हो गया। जब हम माइनस पी का यूज़ करेंगे ऑटोमेटिकली मेरा पोस्ट सी एस एस क्रिएट हो जाएगा। उसके बाद ये Tailwind कॉन्फिग के अंदर में मैं यहाँ से कॉपी करूँगा इसे, और इसके अंदर में पहले से ही क्रिएटेड है Tailwind कॉन्फिग के अंदर में इसे कॉपी करके मैं यहाँ पे पेस्ट करूँगा और यहाँ मैं केवल स्टार लगाऊंगा। हो सकता है अगर आपका कोई फोल्डर अलग वाले फाइल में हो, अगर आपने लेक्चर नंबर सेवन देख रखा हो तो इस इसका मतलब क्या होता है मैं बहुत अच्छे तरीके से उसमें एक्सप्लेन कर दिया था। ठीक है, ये सोर्स जो भी फोल्डर को रिप्रेजेंट कर रहा था, जो भी यहाँ पे फोल्डर होगा उसका, उसके बाद स्टार और डबल स्टार मेरे फोल्डर और सब फोल्डर को रिप्रेजेंट करता है। उस पर डॉट के बाद जो भी एक्सटेंशन को मैं यहाँ पे वॉच करना चाहता हूँ वो एक्सटेंशन यहाँ मेरा वॉच होगा। ओके, तो मैं यहाँ पे केवल एक इंडेक्स डॉट एच बनाने वाला हूँ, तो यहाँ मैं स्टार लगा लेता हूँ। ठीक है, क्योंकि वो मेरा एक ही केवल एक फाइल रहेगा वहाँ पे। लाइव सर्वर में ओपन करते तो वो पोस्ट सी एस एस के अंदर में ये फैसिलिटी नहीं होता है। और यहाँ पे हम वीट को यूज़ करने वाला है, बोले ये वीट क्या होता है। अगर आप ऑफिशियल साइट पे जाओ तो यहाँ देखो वीट हो गया, पार्सल हो गया, इन वेब पैक हो गया, इन सब चीज़ों का आप यूज़ करके पोस्ट सी एस एस का यूज़ कर सकते हो। ओके, जब तभी ये जब यूज़ करोगे तब ये पोस्ट सी एस एस सही तरीके से काम करेगा। ओके, तो हम यहाँ पे वीट का यूज़ करने वाला, अगर आप देखो वीट कैसे आप इंस्टॉल करते हो तो N P M I Vite होगा, इसे आप सर्च करो गूगल में वीट एन पी एम लिखोगे तो ऑटोमेटिकली आपका इसका जो डॉक्यूमेंटेशन है वो अच्छे तरीके से आपको मिलने को पढ़ने को मिल जाएगा यहाँ पे। ठीक है, यहाँ देखो एन पी एम वीट कैसे इंस्टॉल करते हैं वो मिल गया आपको। यहाँ मैं राइट क्लिक करूँगा, वीट को इंस्टॉल करूँगा और थोड़ा सा मुझे पैकेज और जेसन के अंदर में कुछ चेंजेस करना पड़ेगा, अभी मैं आपको दिखाता हूँ। ओके, तो यहाँ मैं कोड एडिटर को ओपन कर लिया और जो मेरा पैकेज डॉट जेसन है इसके अंदर मैं कुछ एडिट करूँगा। यहाँ पर मैं क्या करूँगा, एंटर दबाऊंगा स्क्रिप्ट के जस्ट नीचे। अगर आप में स्क्रिप्ट नहीं है तो एक बार आप एन पी एम इनिट की कमांड को रन करना है और स्क्रिप्ट के जस्ट नीचे या फिर आप जो चीज़ मैं ऐड कर रहा हूँ वो पूरा यहाँ से स्क्रिप्ट के साथ कॉपी करके आप ऐड कर सकते हो। ओके, और यहाँ पे आपको डालना है केवल स्टार्ट, ठीक है, उसके बाद यहाँ पे हम कॉलन लगाएंगे और फिर यहाँ से डबल कोट के बीच में वीट डालूंगा। ठीक है, और इसे मैं यहाँ पे सेव कर दूंगा और इसके बाद यहाँ पे मैं कॉमा लगाना भूल गया, इसके कारण ये एरर दिखा था, इसे मैं यहाँ पे सेव कर दिया और यहाँ मैं एक index dot H T M L create कर लेता हूँ। ओके।
इसे मैं यहाँ पे सेव कर दिया। मैं नॉर्मल एक एच का जो बॉयलर प्लेट कोड है वो यहाँ पे जनरेट कर लिया, ठीक है। और यहाँ पे अपनी सी एस एस को अटैच कर लेता हूँ। अभी मैं क्रिएट नहीं किया हूँ सी एस एस का फोल्डर, अभी मैं क्रिएट करूँ, ओके। तो उसका नाम मैं स्टाइल डॉट सी एस एस रखूँगा, ठीक है। और यहाँ मैं स्टाइल डॉट सी एस एस नाम से एक फाइल क्रिएट कर लेता हूँ। स्टाइल डॉट सी एस एस मैं यहाँ पर क्रिएट कर लिया और स्टाइल डॉट सी एस एस के अंदर मैं केवल इस तीन चीज़ को यहाँ पर मैं पेस्ट करूँगा। ये जो मेरा Tailwind base component and utility, इसे मैं कॉपी करूँगा और स्टाइल के अंदर मैं दे दूंगा और इसे मैं पेस्ट करके सेव कर दिया। और स्टाइल को मैं लिंक कर लूँगा अपने इससे। अगर बहुत लोग क्वेश्चन पूछते हैं कि अगर मैं यहाँ पे लाइव सर्वर से ओपन करता हूँ तो ये काम नहीं करेगा, नहीं करेगा भाई। आप देखो ना, ये स्टाइल डॉट सी एस एस के अंदर मैं कौन सा फाइल में डाला हूँ यहाँ पे, जब यहाँ पे स्टाइल डॉट सी एस एस के अंदर मेरा ये बेस यूटिलिटी और कंपोनेंट वगैरह डाला गया, ठीक है। लेकिन ये अगर जब हम लाइव सर्वर से ओपन करते हैं वो केवल एच टी एम एल और सी एस एस को रन करता है, लेकिन कोई यहाँ पर सर्वर रन नहीं होता, सिर्फ हमारा एच टी एम एल को वॉच करता है और जो सी एस एस का नॉर्मल होता है उसे हम जाकर अटैच कर देता है। लेकिन इसके लिए मुझे लाइव सर्वर को ओपन करना पड़ेगा। इसके लिए आप क्या करो, कमांड प्रॉम्प्ट में जाओ और आपको एक सर्वर यहाँ पर रन करना पड़ेगा और वो एक अलग पोर्ट भी देगा आपको, वो लोकल थ्री थाउजेंड या इस तरह के पोर्ट नहीं देगा। इसके लिए आपको लिखना है एन पी एम रन, उसको डालना है स्टार्ट, ठीक है। और डालोगे तो ऑटोमेटिकली एक मुझे पाथ देगा one twenty seven point O point O one point colon five one seven three. इसे मैं यहाँ से कॉपी करूँगा, ठीक है। और यहाँ जाकर अगर मैं इसे पेस्ट कर दूँ तो ये और रन करने लगे, ओके। अब इसके अंदर मैं कुछ अगर बदलाव करना चाहूँ, जैसे सपोज कीजिए मैं इसके कंपोनेंट को यहीं से कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है। यहाँ पे गया और इसका जो हीरो सेक्शन है यहाँ पे, इसे मैं यहाँ से इसके कोड को कॉपी कर लेता हूँ। अगर मैं कोई क्रिएट नहीं करूँगा, यहाँ से इसके कोड को कॉपी कर लिया और इसके अंदर मैं जाकर मैं इसे पेस्ट करके सेव कर दिया, ठीक है। अब जाकर अगर इस पेज को मैं रिफ्रेश करूँ तो ये ऑटोमेटिक दिखेगा। इसी चीज़ को अगर आप लाइव सर्वर से ओपन करने की कोशिश करो, ओपन विद लाइव सर्वर, तो देखना कोई भी सारा का सारा ब्रोकन चीज़ें दिखाई देगा, ओके। क्योंकि ये सिर्फ एक इमेज दिखाई देगा यहाँ पे और सारा का सारा कंपोनेंट ब्रेक रहेगा। लेकिन अगर आप वीट से ऑन करो या फिर उसके बाद वेब पैक वगैरह से ऑन करो तो ऑटोमेटिकली सारा चीज़ें आपको यहाँ पे दिखेगा, ठीक है। तो एक तो ये हो गया है, पोस्ट सी एस एस आप प्रोडक्शन में मत यूज़ करना, कर सकते हो लेकिन मैं प्रेफर नहीं करता हूँ। मैं हमेशा जो स्टाइल डॉट सी एस एस जो एन पी एक्स के हिसाब से टेलविंड सी एल आई की हेल्प से जो कोड जनरेट होता है मैं उसे यूज़ करना प्रेफर समझता हूँ, ठीक है। अगर आप देखो टेलविंड सी एल आई का जो ऑप्शन दिया गया है यहाँ पे, मैं इसका प्रेफर करता हूँ प्रोडक्शन के लिए। ये जो कमांड दिया गया ऑटोमेटिकली आपका, और ये डॉट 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 वॉच जो है ऑटोमेटिकली हमेशा कोड कुछ भी चेंजेस करो ऑटोमेटिकली आप कहीं पे भी, जैसे सपोज कीजिए मैं एज ए एग्जाम्पल के लिए मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है। कंट्रोल एंड टिल्डे को प्रेस किया यहाँ पे एंड ये टर्मिनल ओपन कर लिया, ठीक है। जितना भी था इसको मैं यहाँ पे डिलीट कर दिया। अब यहाँ पे राइट क्लिक करके सपोज कि इसको मैं चेंज कर लूँगा, जैसे सपोज कि मैं स्टाइल डॉट सी एस एस के अंदर में मेरा सारा फाइल है, ठीक है। तो इसे मैं यहाँ पे एडिट करता हूँ, स्टाइल डॉट सी एस एस हो गया। और मैं जो जनरेट करना चाहूँगा वो आउटपुट, वो कहाँ पे आउटपुट जनरेट करूँगा, इसको मैं कर लेता हूँ स्टाइल वन में, ठीक है।
Style one dot C S S में, ठीक है, एक्स्ट्रा सी एस एस हो गया। अब अगर मैं एंटर दबाऊँ तो देखना ऑटोमेटिकली स्टाइल वन से नाम एक यहाँ पे फोल्डर होगा और जो भी यहाँ मेरा कोड होगा वो सब यहाँ पे जनरेट हो जाएगा उसके साथ साथ। अगर सपोज कीजिए मैं एज ए एग्जांपल के लिए मैं आपको दिखाता हूँ, इसको चेंज करके यहाँ से स्टाइल वन कर दूँ और इसे मैं यहाँ पे सेव करूँ, ठीक है, तब भी ये ऑटोमेटिक और कुछ भी फाइल यहाँ पे रन रन करूँ कहीं से भी, सपोज कीजिए अभी मैंने यहाँ पे कंपोनेंट यूज़ किया था, ठीक है, यहाँ पे कंपोनेंट के अंदर मैं जाता हूँ और कुछ और यहाँ से कंपोनेंट को कॉपी कर लेता हूँ, यहाँ से जैसे एज ए एग्जाम्पल के लिए ये फ्यूचर सेक्शन को कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है, फीचर सेक्शन इसे कॉपी कर लिया यहाँ से और इसके अंदर में मैं डाल दूंगा ऑटोमेटिकली मेरे लिए सी एस एस कोड जो है एकदम production ready C S S code मेरे लिए जनरेट हो जाएगा। इसे मैं यहाँ पे सेव करूँगा, इसे सेव हो गया। अब अगर मैं जाके इस पेज को रिफ्रेश करूँ तो देखना फिर से इस कोड को मैं यहाँ पे रन कर लेता हूँ, ऑटोमेटिकली मेरे लिए सारा का सारा कोड जो है यहाँ पे जनरेट हो जाएगा। आप देखो सही तरीके से मेरा फीचर सेक्शन भी बन गया। ये तो दो तरीका मैं आपको बताया, एक और तरीका होता है, अगर आप यहाँ पे जाओ और इसके लिए आपको यहीं पे जाना पड़ेगा, ये जो आपका पैकेज डॉट जेसन है इसके अंदर में जाओ, आप स्टार्ट बाय स्टार्ट रखना है तो रख सकते हो, नहीं तो इसको रहने दो या डिलीट कर दो, कोई दिक्कत नहीं है। इसके लिए आप एन पी एम रन और जो भी फोल्डर में आप प्रोडक्शन रेडी कोड को जनरेट करना चाहते हो वो कर सकते हैं, ओके। तो यहाँ पे आप जैसे सपोज कीजिए यहाँ पे डेव लिख सकते हो, ठीक है, ये मतलब डेवलपमेंट सर्वर मैं यहाँ पे क्रिएट करूँ तो यहाँ पे डेव हो गया, उसके बाद यहाँ पे मैं कॉलन लगाऊंगा, यहाँ मेरा कॉलन हो गया, उसके बाद हम यहाँ पे देखेंगे Tailwind C S S, Tailwind C S S, उसके बाद बिल्ड, और जो मेरा कंपोनेंट वाला फोल्डर है इसको मैं यहाँ पे लिंक करूँगा, ओके। तो यहाँ मेरा होगा स्टाइल डॉट सी एस एस, और कहाँ पे कौन से फोल्डर में वो जनरेट हो, तो उसके लिए सपोज कि मैं एक नया फोल्डर क्रिएट कर लेता हूँ, नया फाइल क्रिएट कर लेता हूँ, सॉरी। तो उसके लिए सपोज कीजिए style two dot C S S, okay. और इसके बीच में मैं यहाँ पे ओ लगाना भूल गया, कॉल माइनस ओ स्मॉल में, ठीक है। अब इसके बाद अगर मैं इसे सेव कर दूँ, ठीक है, और सपोज कि इस सर्वर को यहाँ पे मैं क्लोज करता हूँ, ये जो यहाँ पे सर्वर रन किया था उसको मैं यहाँ पे क्लोज किया, और जो चीज़ सपोज कीजिए यहाँ पे, यहाँ कॉमा लगाना मैं भूल गया। अब अगर सपोज कि N P M run dev run करूँगा तो ऑटोमेटिकली मेरा एक यहाँ पे लिखूंगा मैं एन पी एम रन, और जो भी चीज़ जैसे सपोज कि यहाँ मैं डेव रखा हूँ, यहाँ पे कुछ भी आप रख सकते हैं, मोहन, हिमांशु, कृष्णा, जो भी रखना चाहो आप रख सकते हो, ठीक है। तो इसे चेंज करके यहाँ पे मैं डेव रख दूंगा और इसे एंटर दबाऊंगा, ऑटोमेटिकली यहाँ पे मेरा एक फाइल क्रिएट हो जाएगा style dot C S S two के नाम से, ठीक है। और उसके अंदर सारा का सारा मेरा जितना भी कोड है वो जनरेट हो जाएगा, ठीक है। तो ये भी एक तरह से प्रोडक्शन रेडी कोड है। एक तो तरीका मैं आपको बता दिया नॉर्मल Tailwind CSS को यूज़ करने का, उसके बाद ये वीट को कैसे यूज़ कर सकते हैं यही बता दिया, उसके बाद अंदर में डेवलपमेंट सर्वर को कैसे यूज़ कर सकते हैं। अगर सपोज कि एन पी एम रन के बाजू में डेव रखा हूँ, ये जो डेव है ये रख रखा हूँ, ठीक है। और एक बार N P M run start जो है इसको आप चेंज कर सकते हैं अपने मन से, स्टार्ट के अलावा वैसे स्टार्ट ही प्रेफर करना, इसको आप अपने हिसाब से चेंज कर सकते हो, एन पी एम रन जो भी यहाँ पे डेव है या फिर स्टार्ट है जो डालो, ये तो आपको केवल डेवलपमेंट सर्वर प्रोवाइड करके देगा और ये आपके लिए पूरा C S S code generate करके दे देगा, ठीक है। तो आपको तीन चार तरीका मैं बता दिया, अब मेरे हिसाब से कोई कंफ्यूजन नहीं होगा। और इस चीज़ को आप केवल यहाँ पे लाइव सर्वर्स ओपन मत करना, क्योंकि ये डिटेक्ट करेगा किस चीज़ को, नॉर्मल मेरा जो बेस कंपोनेंट फाइल है, और ये जब हम normal C S S H T M L file run करते हैं तो ये काम नहीं करता। उसके लिए आपको वीट, वेब पैक इस टाइप के कोई पैकेज को इंस्टॉल करना पड़ेगा। ओके, पोस्ट सी एस एस को कैसे यूज़ कर सकते हैं ये आपने देख लिया, उसका टेलविंड सी एल आई को कैसे हम पैकेज और जेसन में ऐड करके रन करा सकते हैं ये देख लिया। बस इसकी मैं यही बताना, दो चीज़ डालना था कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम हो रहा था, काफ़ी लोग यहाँ पे लाइव सर्वर से करने की कोशिश कर रहे थे और उसके बाद जो स्टाइल की जगह पे आप कोई भी कोई फोल्डर क्रिएट कर देते। ओके, तो ये चीज़ आपको क्लियर हो गया। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लो और अपने दोस्तों को भी बताओ, जिससे कि उन्हें ये पता चलता है कि यहाँ पे टेलविंड सी एस एस का सीरीज चल रहा है, पूरा पूरा टेलविंड सी एस एस का सीरीज चल रहा है, जिसे वो बिल्कुल बेसिक से और एडवांस तक सीख सकते हैं टेलविंड सी एस एस को। ओके, तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Take care and bye bye.